हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? I hope आप बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत मन लगा के अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। आप सभी का कक्षा गणित में बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, हम लोग सदिश बीजगणित की आज Vividh Prashnawali जो आखिरी एक्सरसाइज है उसमें सब मिले जुले पूरे चैप्टर के मिले जुले प्रश्न होते हैं, उसको आप यहाँ पर आज कंप्लीट करने वाले हो। बहुत ही खास एक्सरसाइज है, है ना। इसको पढ़ने से हम कह सकते हैं कि पूरे के पूरे चैप्टर का एक बार फिर से रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न है हमारे पास बच्चों। पहला प्रश्न कहता है एक्स वाई तल में एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा के साथ वामावर्त में 30 अंश का कोण बनाने वाला मात्रक सदिश ज्ञात करिए। क्या कहता है? कहता है कि एक्स वाई तल में, देखो यहां पर आपको क्या करना है, ये हमारा हो गया एक्स अक्ष और ये हमारा हो गया वाई अक्ष, और एक्स और वाई दोनों पर लंबवत अक्ष ये हमारा जेड अक्ष, जिसको हम इस तरीके से यहां लिख लेते हैं, ये जेड अक्ष है। ठीक है, और ध्यान से देखो, प्रश्न कहता है कि इस तल में एक्स वाई तल में एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा के साथ वामावर्त दिशा में, वामावर्त दिशा में, यहां पर आप लिखो दिशा में, वामावर्त दिशा में 30 अंश का कोण बनाने वाला मात्रक सदिश ज्ञात करना है। तो इस अक्ष में, इस तल में एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा के साथ एक आपको यहां पर सदिश लिखना है। मान लिया ये सदिश हमारा, इसको यहां मूल बिंदु ओ डाल लें, यहां पर पी लिख दें, तो ये सदिश हमारा ओपी हो गया, जो कि एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा से ये कोण बना रहा है, कितना, 30 अंश का कोण बना रहा है। बच्चों आप बहुत अच्छे से कह सकते हो कि अगर कोई सदिश एक्स अक्ष के साथ में 30 अंश का कोण बना रहा है तो चित्र देख के भी आप कह सकते हो कि ये वाई अक्ष के साथ में 60 अंश का कोण बनाएगा, और ये जेड अक्ष जो इधर लंबवत है, जेड अक्ष के साथ में 90 अंश का कोण बनाएगा। कितने का? 90 अंश का कोण बनाएगा। तो बच्चों यहां पर आप लिखो, चूंकि सदिश ओपी, सदिश ओपी एक्स अक्ष के साथ, एक्स अक्ष के साथ 30 अंश का कोण बनाता है, अतः यह वाई अक्ष के साथ, वाई अक्ष के साथ 60 अंश का व जेड अक्ष के साथ, जेड अक्ष के साथ 90 अंश का कोण बनाएगा, 90 अंश का कोण बनाएगा।
ठीक है, तो इसका मतलब सीधा ये हुआ कि इस सदिश की दिक्कोज्याएं कितनी होगी, तीन दिक्कोज्याएं, cos alpha, cos beta, cos gamma. तो कह सकते हैं अल्फा बराबर ये हमारा 30 हो गया, बीटा बराबर कह सकते हैं 60 हो गया और गामा बराबर कह सकते हैं 90 हो गया। इसका मतलब इसकी दिक्कोज्याएं कॉस 30, कॉस 60, कॉस 90 हो जाएंगी। मतलब कह सकते हैं कॉस 30 का मान रूट थ्री बाई टू, इसका कॉस 60 का वन बाई टू, कॉस नब्बे का जीरो। तो ये हमारी इस सदिश की दिक्कोज्याएं हो जाएंगी। तो अब सदिश कितना हो जाएगा, तो यहां पर आपको लिखना है सदिश ओपी बराबर, सदिश ओपी बराबर यहां पर क्या लिखना है, अंडर रूट तीन बटे दो आई प्लस एक बटे दो जे प्लस शून्य के, ये हमारा सदिश हो जाएगा। और यही सदिश जो हमसे पूछा गया था कि ये सदिश हमारा एक मात्रक सदिश है। बिल्कुल बच्चों ये मात्रक सदिश है। मात्रक सदिश वो होते हैं जिनके परिमाण एक होते हैं। यहां पर इसका परिमाण निकालो, इसका मापांक ओपी का मॉड बराबर यहां से निकालो तो ये हो जाएगा अंडर रूट, यहां आई का गुणांक है रूट थ्री बाई टू और इसका स्क्वायर कर लेते हैं, जे का गुणांक वन बाई टू इसका भी स्क्वायर करेंगे और यहां पर जीरो है, जीरो का स्क्वायर जीरो होता है। तो इस तरीके से यहां पर देखो तीन बटे चार प्लस एक बटे चार ये हमारा जीरो, तो कुल मिला के हम कह सकते हैं अंडर रूट चार बटे चार, चार बटे चार मतलब अंडर रूट एक मतलब एक। तो बताओ ओपी का परिमाण एक है, इसका मतलब ये सदिश ओपी जो है वो मात्रक सदिश है। क्या लिखना है, अतः सदिश ओपी मात्रक सदिश है। ठीक है बच्चों, यही हमसे पूछा गया था कि मात्रक सदिश ज्ञात करो, जो एक्स अक्ष के साथ में 30 अंश का, वाई अक्ष के साथ में 60 अंश का कोण बनाएगा और जेड अक्ष के साथ में 90 अंश का कोण बनाएगा। तो इसकी दिक्कोज्याएं हो जाएंगी कॉस 30, कॉस 60, कॉस 90, मतलब दिक्कोज्याएं हो जाएंगी under root three by two, one by two, zero, और इस तरीके से सदिश ओपी बराबर हो जाएगा, है ना। क्या होता है देखो A I plus B J या फिर एल एम एन कह दें तो L I plus M J plus N K, इस तरीके से, है ना। तो ये हमारा सदिश ओपी हो गया जो हमसे पूछा गया था। ठीक है बच्चों, पहला क्वेश्चन हो गया आपका। इसके बाद दूसरा और भी आसान प्रश्न लिखता है, दो बिंदु दिए गए हैं, दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले सदिश का, सदिश के अदिश घटक बताइए और इसका परिमाण भी बताइए। तो पहले हमें सदिश ज्ञात करना पड़ेगा, दो बिंदुओं को मिलाने वाला जो सदिश है उसको ज्ञात करना पड़ेगा और फिर इसके बाद में इस सदिश के अदिश घटक और उसका परिमाण भी हमें ज्ञात करना पड़ेगा।
देखो बिंदु कौन कौन से दो दिए गए हैं, x one y one, x two y two. यहां पर लिखेंगे क्वेश्चन नंबर दूसरा है, ये हमारा बिंदु एक मान लेते हैं, पहला बिंदु इसको P लिखते हैं, है ना। प्रश्न में यहां पर दिया गया है P बिंदु, ये हमारा है x one comma y one comma z one, और एक दूसरा बिंदु है जिसको Q दिया गया है, ये हमारा x two comma y two comma z two. इनको दोनों को मिलाने वाला सदिश क्या हो जाएगा, देखो सदिश PQ हो जाएगा। सदिश PQ बराबर कैसे लिखते हैं, सदिश PQ बराबर कैसे लिखते हैं। एक काम तो ये है कि भैया मूल बिंदु के सापेक्ष इस सदिश का बिंदु P का इस सदिश OP बराबर x one i plus y one j plus z one k. इसी प्रकार मूल बिंदु के सापेक्ष बिंदु Q का इस सदिश बराबर हो जाएगा x two i plus y two j plus z two k, ऐसे भी लिख सकते हो। और फिर सदिश PQ बराबर निकालेंगे तो Q का इस सदिश माइनस P का इस सदिश, है ना, OQ minus OP, या फिर सीधा सीधा आप ऐसे लिख सकते हो x2 में से x1 घटाओ इंटू में i लिख दो, y2 में से y यहां लिख दें y two minus y one into में जे लिख दें, और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से z two minus z one into k लिख दें, तो बिल्कुल एक लाइन वाला सीधा काम है ना। यहां पर ये अदिश घटक कहलाते हैं, देखो है ना, पी क्यू के अदिश घटक, सदिश जो पी क्यू है उसके अदिश घटक बराबर आपको क्या लिखना है, ये लिखना है x two minus x one comma y two minus y one comma z two minus z one, ये इसके अदिश घटक कहलाएंगे। और इसका परिमाण निकालेंगे तो पी क्यू का परिमाण बराबर हो जाएगा अंडर रूट, क्या लिखते हैं, ये हमें लिखना है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर, ये बच्चों इसका परिमाण हो गया। ठीक है, तो बिल्कुल एकदम सिंपल सा है, दो बिंदु दिए गए हैं, दोनों बिंदुओं को मिलाने वाला जो सदिश होगा वो PQ हो जाएगा। और PQ बराबर कैसे लिखेंगे, x two minus x one into i plus y two minus y one into j plus z two minus z one into k, direct वाला काम। ठीक है, अब आप बिल्कुल इस तरीके से कंप्लीट करो कि आपको बिल्कुल कल ही परीक्षा देनी है। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन देखो, लिखता है एक लड़की पश्चिम दिशा में चार किलोमीटर चलती है और उसके पश्चात वह उत्तर से तीस अंश पश्चिम दिशा में तीन किलोमीटर चलती है और वहीं पर रुक जाती है। ठीक है, आगे कहता है प्रस्थान के प्रारंभिक बिंदु से लड़की का विस्थापन ज्ञात करिए। देखो पहले हमें इसका चित्र बनाना पड़ेगा, कहां कहां कैसे कैसे जा रही है, पहले किस दिशा में जा रही है फिर किस दिशा में जा रही है, कहां रुक रही है, पूरा पहले उसका चित्र बनाओ और फिर इसके बाद में उसका हमें विस्थापन, प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु पर पहुंचने के लिए उसका विस्थापन कितना होगा ये पूछा गया है। देखो यहां पर क्वेश्चन नंबर हो गया तीन।
इस तरीके से समझो कि अगर दिशाओं का आपको ज्ञान तो है भाई, दिशाएं कैसे बनाते हैं आपको पता है कि अगर हम कभी दिशाओं की बात करें तो दिशाएं हम इस तरीके से बनाते हैं। इधर देखो ये हमारा पूर्व होता है, क्या होता है? पूर्व। पूर्व के अपोजिट साइड में ये पश्चिम होता है, ये भी बिल्कुल एकदम निश्चित बात है, ये पश्चिम हो जाएगा। ऊपर की ओर हम उत्तर बनाते हैं, ये भी बिल्कुल निश्चित है, और नीचे की ओर हम दक्षिण बनाते हैं, ये भी हमारा बिल्कुल निश्चित बात है। ठीक है, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण। प्रश्न कहता है कि एक कोई लड़की पश्चिम दिशा में चार किलोमीटर चलती है, मूल बिंदु से चलना मान लो प्रारंभ किया गया है, ये मूल बिंदु हो गया, और यहां से चल करके पश्चिम की दिशा में चार किलोमीटर चले, एक दो तीन चार, मानो यहां पर आ गए, ये हमारा पी बिंदु हो गया। कितना चले? पश्चिम दिशा में चार किलोमीटर। बच्चों जब देखो ये एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा मानी जाएगी तो ये फिर एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा हो जाएगी कि नहीं? एक्स अक्ष के अनुदिश इकाई सदिश को आई से लिखते हैं, और ये अगर एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में अगर चलेंगे तो माइनस आई कहलाएगा, और वो चार इकाई चलेंगे तो माइनस चार आई आपको लिखना है। चार इकाई, चार किलोमीटर, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर इधर की ओर चले हैं तो आपको यहां पर लिखना है माइनस चार आई। ठीक है बच्चों, ये माइनस चार आई आपको लिखना है। ओपी सदिश क्या लिखना है? ओपी बराबर लिखना है माइनस चार आई। पी बिंदु पर कोई लड़की आ गई, इसके बाद उसने देखा कि भाई हमें कहां जाना है, तो प्रश्न कहता है कि इसके पश्चात वह उत्तर से 30 अंश पश्चिम की दिशा में 3 किलोमीटर चल के रुक जाती है। देखो यहां से उत्तर की ओर, ये रहा उत्तर, उत्तर की ओर नहीं जा रही बल्कि उत्तर से पश्चिम की ओर। देखो इधर पश्चिम है तो उत्तर तो देखो ये दिशा है, ये हमारी दिशा जो है वो क्या है, उत्तर की दिशा है। उत्तर की दिशा में नहीं जा रही बल्कि उत्तर से पश्चिम की ओर इधर 30 अंश का कोण बनाती हुई इस दिशा में जा रही है। कितना जा रही है ये मान लो क्यू बिंदु पर जाकर के रुक गई। कितनी दूरी चल करके, 3 किलोमीटर दूरी चल करके रुक गई है। ये इधर से देखो 30 अंश का कोण है, ये हमारा कोण कितना है, 30 अंश का। बात क्लियर है, 30 अंश का कोण है ये। अब बच्चों ये बताओ, प्रश्न ये कहता है कि यहां पर जाके वो रुकी तो प्रारंभिक बिंदु से उसका विस्थापन कितना होगा। तो बच्चों ये विस्थापन आपसे पूछा गया है। देखो ये हमारा विस्थापन पूछा गया है, ये विस्थापन पूछा गया है। बात समझ में आई? प्रारंभिक बिंदु से ओ बिंदु से क्यू बिंदु का जो ये विस्थापन है वो पूछा गया है। कैसे करना है तो ध्यान से समझो बच्चों। यहां पर एक काम करते हैं, बिल्कुल एकदम आसान सी बात ये कि इधर ये दिशा में, इस दिशा में ये लड़की जा रही है ना, पहले आई इस दिशा में, फिर जा रही है इस दिशा में, तो इस दिशा में इसका वियोजन ऊर्ध्व घटक और क्षैतिज घटक में करना है। आपने फिजिक्स में भी ऐसा पढ़ा होगा कि भैया इस दिशा में ऊर्ध्व दिशा में जब वियोजन करते हैं जो कॉस घटक मिलता है, याद रख लो फिलहाल अभी, है ना। क्या करते हैं, ये तीस अंश वाली दिशा में जब विस्थापन इधर की ओर, तो ये ऊर्ध्व घटक कहलाएगा। इसको हम तीन कोस तीस लिखेंगे। क्या लिखेंगे? तीन कोस तीस। तीन का तीन किलोमीटर का विस्थापन इधर की ओर, देखो हमें ये कोस घटक कहलाएगा क्योंकि कोण जिधर बनता है उसी को कोस घटक कहते हैं, और जहां पर दूसरा ये होता है ना, दूसरा घटक होता है उसको साइन घटक कहा जाता है। तो ये हमारा तीन साइन तीस हो जाएगा। ठीक है, ध्यान दें कि ऊपर की ओर ये विस्थापन हो रहा है। देखो ये एक्स अक्ष है, ये एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा है, ये वाई अक्ष है, ये वाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा है। अगर ये वाई अक्ष की दिशा में इकाई सदिश कहें तो बच्चों वाई अक्ष की इकाई सदिश जे होता है। वाई अक्ष के अनुदिश इकाई सदिश को क्या कहते हैं? जे कहते हैं। और ये विस्थापन देखो प्लस जे में ऊपर की ओर हो रहा है, तो इसका मतलब इसको आपको लिखना है तीन कोस तीस और जे इंटू में जे लिखना है। मतलब आपको यहां पर इस तरीके से लिखना है। देखो अगर आप चाहो तो इसको ऐसे भी कर सकते हो, यहां पर इसको डॉट डॉट करके इसको मिलाओ तो ये हमारा इस तरीके से देखो है ना, ये आपको मिला देना है। यहां पर यहां पर ये ये आपका क्षैतिज वियोजन कहलाएगा और ये आपका ऊर्ध्व वियोजन है। ये आपका क्या कहलाएगा? ऊर्ध्व वियोजन कहलाएगा। ठीक है, ऊपर की ओर, ये भी हमारा ऊपर की ओर हो गया। तो अब इधर की ओर तो ये हमारा है तीन साइन तीस और एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा है, तो आपको यहां पर चलो इन पर नाम डाल देते हैं, ये एम हो गया, यहां पर नाम डाल देते हैं, ये हमारा इसको डॉट डॉट करके इस तरीके से मिला दो, ये एन हो जाएगा। ठीक है, तो पी एन कहें या एम क्यू कहें, दोनों ही एक बात है। तो इस तरीके से देखो यहां पर आपको लिखना है पी एन, पी एन बराबर सदिश पी एन बराबर क्या लिखना है, क्योंकि ऊपर की ओर जा रहे हैं तो जे वाली दिशा कही जाएगी, तीन कोस तीस जे ऐसा लिखना है आपको। ठीक है, और यही पी एन को हम एम क्यू भी कह सकते हैं, इसी को हम क्या कह सकते हैं, एम क्यू। एम क्यू बराबर तीन कॉस तीस का मान होता है रूट थ्री बाई टू और इंटू में जे लिखेंगे। ठीक है, इसके बाद में एमपी की बात करें तो ये हमारा हो जाएगा तथा एमपी बराबर, ध्यान से देखो एमपी बराबर ये हो जाएगा, एमपी सदिश बराबर में कितना लिखना है आपको, तीन साइन तीस, तीन साइन तीस और ये माइनस में लिखना है आई। ठीक है, क्या लिखना है, माइनस में आई, आई की विपरीत दिशा है। और ये हमारा हो जाएगा माइनस में तीन साइन तीस का मान होता है एक बटे दो और यहां पर आई लिखना है, तो ये हमारा हो गया माइनस तीन बटे दो आई। अब देखो बच्चों, पहले कह सकते हैं कि ओ बिंदु से इधर की ओर यहां तक पहुंची है लड़की और फिर इसके बाद ऊपर चली गई, ये दूरी M P, M Q, M Q ये दूरी ऊर्ध्व वियोजन है, इधर ये क्षैतिज वियोजन, ये ऊर्ध्व वियोजन। तो हम यहां त्रिभुज का नियम लगाएं तो ओ क्यू बराबर क्या कह सकते हैं, देखो ओ क्यू, ये हमें विस्थापन निकालना है, ओ से क्यू का विस्थापन, ओ क्यू बराबर यहां पर क्या लिखेंगे, O M plus M Q, M Q. ध्यान से देखो तो अब हमारे पास ये ओ से एम तक ओ एम, देखो ये तो हमारा हो गया O P plus M Q, क्या लिखेंगे O P plus M P M, क्या लिखेंगे O P plus P M, और इधर की ओर ये हमारा हो गया प्लस एम क्यू। अब सबके मान आप रख दो, ओ पी का मतलब क्या रखना है, माइनस चार I plus P M, P M बराबर देखो क्या रखना है, ये रहा पी एम, माइनस में लिखेंगे माइनस में तीन बटे दो, माइनस में तीन बटे दो इंटू आई और प्लस में एम क्यू, एम क्यू का मतलब तीन अंडर रूट तीन बटे दो, तीन अंडर रूट तीन बटे में दो जे, ऐसा लिखना है। इनको जोड़ के बताओ कितना होगा, आप कह सकते हो चार दूनी आठ, आठ तीन ग्यारह, माइनस में ग्यारह आई बटे में लिखो दो और प्लस में तीन रूट थ्री और बटे में दो इंटू में जे, तो ये हमारा ओ क्यू हो गया, ओ क्यू ये है ना, यही विस्थापन पूछा गया था। इसका परिमाण आपसे पूछा जाए तो आप क्या करोगे, यहां पर ओ क्यू का परिमाण कितना होगा, तो बराबर आपको लिखना है अंडर रूट माइनस ग्यारह बटे दो का स्क्वायर प्लस यहां लिखना है तीन अंडर रूट तीन बटे दो और इसका स्क्वायर, और इस तरीके से ध्यान से देखो तो माइनस का स्क्वायर प्लस ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस बटे दो का स्क्वायर चार प्लस तीन तरका नौ तिया सत्ताईस बटे में दो का स्क्वायर चार, और ये हमारा ओ क्यू का परिमाण मतलब टोटल विस्थापन ज्ञात हो जाएगा। चार एलसीएम आ जाएगा, जोड़ेंगे तो सात और एक आठ, दो दो चार और एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस बटे में चार, यहां से डिवाइड हो सकता है तो काट दें, देखो चार तिया बारह है ना, चार तिया बारह है, चार सत्ते अट्ठाईस, तो ये अंडर रूट सैंतीस इकाई या किलोमीटर कहेंगे, इकाई क्यों कहें बल्कि किलोमीटर में हो रहा है ना विस्थापन, तो आपको लिखना है अंडर रूट सैंतीस किलोमीटर विस्थापित ये लड़की हो जाएगी। प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु तक इसका विस्थापन अंडर रूट सैंतीस किलोमीटर होगा। बात ठीक है, ध्यान दें क्योंकि इधर देखो पहले यहां से यहां तक आई चार किलोमीटर, एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा है, माइनस चार आई लिखना है, ठीक है। इसके बाद वो इधर देखो गई, कहां से P से Q की ओर गई, किस किधर की ओर, उत्तर से पश्चिम की ओर तीस अंश के कोण पर घूम के गई है, है ना। ये हमारी लड़की कहां से कहां तक गई है, ये हमारी उत्तर दिशा है, उत्तर दिशा से तीस अंश PQ दिशा में गई है पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर। तो इस तीन किलोमीटर का अगर ऊर्ध्व वियोजन करें तो ये हो जाएगा तीन कॉस तीस और क्षैतिज वियोजन हो जाएगा जो एम पी दिखाई दे रहा है पी एम, ये हमारा तीन साइन तीस। ऊर्ध्व वियोजन कॉस घटक कहलाता है और क्षैतिज वियोजन साइन घटक कहलाता है। आपको इतना याद रखना है फिलहाल, ठीक है। तो यहां पर देखो ये इधर की ओर है तीन कॉस तीस, जितना ऊपर दिख रहा है ये उतना ही ये दिख रहा है। तो यहां भी आपको एम क्यू बराबर तीन कॉस तीस लिखना है। और चूंकि दिशा कौन सी है जे वाली, तो जे से मल्टीप्लाई करके एम क्यू बराबर तीन अंडर रूट तीन बटे दो, कॉस तीस का मान अंडर रूट तीन बटे दो आर इंटू जे, ठीक है। और इसी प्रकार ये वाला निकालना है तो ये कितना है तीन साइन तीस और माइनस दिशा है आई की, तो तीन साइन तीस आई लिखना है। यहां पर ये हमने लिखा है तीन साइन तीस आई की ऋणात्मक दिशा, इसलिए माइनस आई लिख लिया, या फिर माइनस आप यहां लगा लो, बात एक ही है, ठीक है। माइनस तीन साइन तीस का मान एक बटे दो आई, माइनस तीन बटे दो आई। तो अब हमारा ये प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु का विस्थापन ज्ञात करना है, तो क्या करना है, इसको प्लस इसको जोड़ना है, है ना। त्रिभुज का नियम यही कहता है कि ये ओ क्यू बराबर होगा O M O M plus M Q, यही देखो लिखा है O M plus M Q. और ओ एम को हमने दो जगह डिवाइड कर लिया, इस O P plus P M, है ना, O P plus P M और प्लस एम क्यू अपना ज्यों का त्यों है, सबके मान रख दिए, हल कर लिया, उसका मापांक निकाल लिया, तो ये हमारा अंडर रूट सैंतीस विस्थापन आया है किलोमीटर में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हमारा चौथा, यदि a बराबर a plus B तब क्या यह सत्य है कि मॉड a बराबर mod b plus mod c, अपने उत्तर की पुष्टि करिए। चलो समझो बात क्या क्या यहां पर दिया गया है, इसको पहले रब कर लेते हैं और ध्यान से देखो क्वेश्चन नंबर चौथा। देखिए क्वेश्चन नंबर चौथे में देखो ध्यान से, ये क्वेश्चन नंबर जो चौथा है बच्चों, ये कहता है कि अगर ए सदिश है वो बी और सी दोनों के योग के बराबर है, बी सदिश और सी सदिश के योग के बराबर ए सदिश दिया गया है, तब आपसे पूछा गया है तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध नहीं करना है बल्कि ये कहना है तो क्या तो क्या ए सदिश का परिमाण बराबर में बी सदिश का परिमाण प्लस सी सदिश का परिमाण होगा? ऐसा प्रश्न हमसे कहता है। क्या ए सदिश का परिमाण बराबर बी सदिश का परिमाण प्लस सी परिमाण, सी सदिश का परिमाण होगा? करके देख लेते हैं। देखो यहां पर क्या करना है, सदिश ए ये दिया गया है बराबर में सदिश बी प्लस सदिश सी दिया गया है, दोनों तरफ मोड लगा लें, ठीक है, बिल्कुल सही है। इसके बाद हम एक काम करते हैं कि दोनों का आपस में स्क्वायर कर देते हैं, वर्ग कर दें। तो वर्ग करने पर हमें यहां से सदिश ए के मॉड का स्क्वायर बराबर में बी प्लस सी और इसका मॉड का स्क्वायर ऐसे लिखना है, बिल्कुल ठीक है। सदिश ए के मॉड का स्क्वायर बराबर, बच्चों ध्यान से देखो तो बी प्लस सी का होल स्क्वायर बराबर हम ऐसे लिख सकते हैं B plus C dot B plus C, बोलो लिख सकते कि नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं। सदिश का मॉड का स्क्वायर सदिश के स्क्वायर के बराबर होता है, तो b plus सी का स्क्वायर b plus सी के मॉड के स्क्वायर के बराबर होता है। तो को यहां पर गुणा करो, b और b का गुणा b dot b plus b dot c plus c dot b plus c dot c, इस तरीके से देखो, बोलो इतनी बात ठीक है बच्चों। आगे b dot b को हम मॉड b का स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं, प्लस यहां b dot c लिखा है और b ये c dot b लिखा है, तो c dot b को b dot c लिखा जा सकता है, क्रम विनिमय होता है, a dot b b dot a एक ही बात है, तो b dot c और c dot b लिखा है उसको भी हम b dot c लिख सकते हैं, और यहां पर सदिश c के मॉड का स्क्वायर इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो ध्यान से देखो, ये हमारा सदिश b का मॉड का स्क्वायर प्लस यहां b dot c b dot c दोनों को जोड़ेंगे two b dot c plus यहां पर सदिश c के मॉड का स्क्वायर, इतना ठीक है बच्चों। ध्यान से देखो तो b dot c का क्या मतलब है, अगर b सदिश है एक c सदिश का डॉट प्रोडक्ट क्या बराबर होता है, जैसे a dot b बराबर, अगर a और b के बीच का कोण थीटा होता है तो mod a into mod b into cos theta होता है। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार आप यहां भी इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसको ज्यों का त्यों रखें, टू अपना ज्यों का त्यों रखें, यहां पर मॉड b लिखें, इनटू में मॉड c लिखें, इनटू में यहां पर लिखना है कोस थीटा, अगर b और c के बीच का कोण थीटा है, ठीक है, और इसको हम सदिश c के मॉड का स्क्वायर लिख लें। अब बच्चों ध्यान से देखो तो हम लोग यहां पर लिख रहे हैं मॉड a का स्क्वायर बराबर मॉड, यहां देखो ये मॉड b लिखा है, मॉड b का स्क्वायर और यहां पर टू बी टू बी का मॉड इंटू में सी का मॉड इंटू में कॉस थीटा और प्लस यहां पर मॉड सी का स्क्वायर। यही हमने पूरा का पूरा लिख लिया। अब देखो अगर हम ये कहें यदि ऐसा हो कि बी और बी सी के बीच का कोण जीरो अंश हो जाए, यदि यदि ऐसा कह दें कि थीटा बराबर जीरो, तो आप ध्यान से देखो तो आप ध्यान से देखो तो इसको ऐसे लिख सकते हैं मॉड ए का स्क्वायर बराबर मॉड बी का स्क्वायर प्लस में two mod B into mod C और इंटू में यहां पर देखो कोस जीरो का मान एक होता है, इसलिए एक का यहां पर गुणा करना कोई जरूरी नहीं है, तो प्लस में यहां पर लिखेंगे मॉड सी का स्क्वायर। अब बच्चों ध्यान से देखो ये पूर्ण वर्ग हो गया, इसको हम लिख सकते हैं सदिश ए के मॉड का स्क्वायर बराबर यहां लिख सकते हैं मॉड बी प्लस में मॉड सी और इसका होल स्क्वायर लिख सकते हैं। बोलो लिख सकते कि नहीं? देखो ये इसका स्क्वायर हो गया, ये इसका स्क्वायर हो गया, इन दोनों के गुणा का दूना ये बीच में हो गया। दोनों तरफ से स्क्वायर रूट खत्म कर दिया जाए, वर्गमूल ले लें तो यहां पर यहां लिख सकते हैं सदिश ए के मापांक का मापांक बराबर में सदिश बी का मापांक प्लस में सदिश सी का मापांक, इस तरीके से लिख सकते हैं। ध्यान से देखो तो यही हमें प्रूव भी करना है। ये कब हो सकता है? ये प्रश्न कहता है कि ए बराबर सदिश ए बराबर सदिश बी प्लस सी, तो क्या ये हो सकता है? तो आप कहोगे हां हो सकता है, लेकिन कब? तब हो सकता है जब बी और सी के बीच का कोण जीरो अंश हो। और यदि जीरो ना हो, यदि थीटा बराबर ना हो शून्य, तो सेकंड स्थिति में बिल्कुल हम ऐसा कह सकते हैं कि इस सदिश का, सदिश ए के मापांक का स्क्वायर, या फिर ये कहें सदिश ए का मापांक डज not equal to में बी का मॉड प्लस सी का मॉड, तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। अगर थीटा का मान जीरो ना हो अर्थात बी और सी के बीच का कोण जीरो ना हो तो ये फिर बराबर नहीं हो सकता है। अगर थीटा बराबर जीरो हो तो निश्चित रूप से ऐसा हो सकता है। बात क्लियर है कि नहीं? यही प्रश्न में पूछा गया है कि अगर ये दोनों मतलब सदिश ए बराबर में बी सदिश और सी सदिश का योग होता है तो क्या ऐसा लिख सकते हैं? तो आप कहोगे हाँ ऐसा तब लिख सकते हैं जब बी और सी के बीच का कोण जीरो हो। और जब बी और सी के बीच का कोण जीरो नहीं होता है तो आप बिल्कुल ऐसा नहीं लिख सकते हो कि मॉड ए बराबर mod B plus mod C हो जाए, कभी नहीं होगा। बात क्लियर है? तो इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर आपका चौथा कंप्लीट होता है। आइए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की ओर। पांचवा प्रश्न कहता है x का वह मान बताइए जिसके लिए x into I plus J plus K एक मात्रक सदिश है। देखो क्या कहता है प्रश्न, सिंपल सा बिल्कुल प्रश्न है। आपसे कहता है कि एक कोई सदिश है, पूरा पहले रब कर लो, आराम से समझो।
इसमें हमसे कहता है कि x का मान बताओ, है ना। क्या कहता है कि x का वह मान बताओ जिसके लिए दिया गया सदिश एक मात्रक सदिश है, ऐसा कहता है। मात्रक सदिश है मतलब, मतलब इसका परिमाण एक है। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर पांच और कहता है x का मान बताओ, जबकि यहां पर ऐसा दिया गया है कि x into I plus J plus K और ये इसका एक मात्रक सदिश है। ये क्या है? एक मात्रक सदिश है, ये हमें दिया गया है। X का मान बताओ जबकि ये सदिश हमारा क्या है? मात्रक सदिश है। ठीक है बच्चों, बात समझ में आई? चलो यहां पर आप वेक्टर ना लगाएं, है ना, ये वेक्टर नहीं है। अब समझो बच्चों इसको क्या करना है, क्योंकि यहां पर ये मात्रक सदिश दिया गया है, इसका मतलब ये हमें दिया गया है कि x into I plus J plus K और ये इसका जो परिमाण है वो बराबर एक है। मात्रक सदिश का परिमाण एक होता है, ठीक है। अब यहां पर आप लिख सकते हो x और यहां पर इसका परिमाण i plus J plus K और बराबर यहां लिखेंगे एक। अच्छा, किसी भी सदिश का परिमाण बराबर होता है अंडर रूट i का गुणांक है एक, एक का स्क्वायर प्लस जे का गुणांक भी एक है, एक का स्क्वायर, के का गुणांक भी एक है, तो एक का स्क्वायर बराबर एक। तो x into under root तीन हो गया भाई, ठीक है, बराबर एक लिखो तो x बराबर क्या हो जाएगा, वन बाई रूट थ्री। और यही हमसे पूछा भी गया था, यही पूछा गया था कि x का मान बताइए जिसके लिए ये आपका क्या हो, मात्रक सदिश हो। तो x का मान क्या होगा, एक बटे वन बाई रूट थ्री, ठीक है, क्या होगा, एक बटे रूट तीन हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर छठवें पर, ठीक है, छोटा प्रश्न था। छठवां प्रश्न है, एक सदिश ए बराबर दिया है, एक बी दिया गया है, इसके परमाणु के समांतर, सॉरी परिणामी के समांतर एक ऐसा सदिश ज्ञात करिए जिसका परिमाण पांच इकाई हो, ठीक है, पांच इकाई। पहले तो परिणामी सदिश क्या होता है, दो सदिशों का परिणामी सदिश उनके योग के बराबर होता है, दोनों का योग करना है तो वो हमारा परिणामी सदिश निकल के आएगा। पहले दो सदिश कौन कौन से दिए गए हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर छठवां है, एक सदिश हमारा ए और एक सदिश बी, ये दोनों सदिश हमें दिए गए हैं। क्या क्या है, पहला सदिश है दो आई प्लस तीन जे, दो आई प्लस तीन जे और यहां पर लिखना है माइनस में के। एक दूसरा सदिश है जिसको कहेंगे आई माइनस दो जे, आई माइनस में लिखेंगे दो जे और प्लस में यहां पर लिखेंगे के। दो सदिश दिए गए हैं। परिणामी सदिश क्या होगा, ए व बी का परिणामी सदिश।
ए और बी का परिणामी सदिश हम सी से लिख लेते हैं, तो ये हमारा क्या होगा, इन दोनों के योग के बराबर हो जाएगा। तो परिणामी सदिश सी बराबर दोनों को जोड़ के बताओ, दो आई में एक आई जोड़ो, हम यहां डायरेक्ट तीन आई लिख लें, कोई समस्या नहीं। तीन जे प्लस का है, दो जे माइनस का है, तो प्लस में एक जे लिख दें, इसमें भी कोई समस्या नहीं। और ये के माइनस प्लस का है तो कैंसिल आउट हो जाएगा जीरो के, ऐसे कह सकते हैं। तो परिणामी सदिश ये हो गया। अब इसका मात्रक सदिश निकालोगे कैसे, इसका परिमाण से भाग करेंगे तो यहां पर लेंगे कि सी का जो परिमाण है वो कितना आ जाएगा, इसका परिमाण बराबर होगा अंडर रूट तीन का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस जीरो। तो कुल मिला के कह सकते हैं अंडर रूट तीन का स्क्वायर नौ प्लस एक का स्क्वायर एक, मतलब यहां अंडर रूट दस लिखेंगे। अब लिखेंगे इसका सी का इकाई सदिश, है ना, क्या लिखेंगे, इकाई सदिश लिखेंगे। इकाई सदिश को कैसे लिखते हैं, सी कैप से लिखते हैं और लिखते हैं सी सदिश और बटे में सी के मापांक से भाग करेंगे। सी का मतलब समझते ही हो, सी का मतलब ए प्लस बी है, ये देखो ए प्लस बी जो है वही सी है, मतलब परिणामी सदिश है, ए और बी का परिणामी सदिश सी है और उसका हमें इकाई सदिश ज्ञात करना है। तो सी सदिश ये हो गया हमारा three i plus j plus zero k और बटे में सी का परिमाण है रूट टेन। तो अलग अलग चाहो तो अलग अलग सबको भाग कर सकते हो। थ्री आई अपॉन में यहां लिख दें रूट दस और प्लस में जे और अपॉन में लिख दें रूट दस और प्लस में इसको लिखने का कोई मतलब नहीं है, तो जीरो वैसे ही है, है ना। तो इस तरीके से देखो ये हमारा इकाई सदिश हो गया, दोनों सदिशों के परिणामी का इकाई सदिश। अब इसका परिमाण कितना है बच्चों, एक है। हमें एक ऐसा सदिश चाहिए जिसका परिमाण सात हो। क्या करना है, सात हो क्या पांच हो, है ना। तो यहां पर लिखो पांच इकाई, क्या लिखो यहां पर, पांच इकाई परिमाण का सदिश। पांच इकाई परिमाण का सदिश बराबर आपको लिखना है पांच सी कैप। एक इकाई तो ये है, है ना, इकाई सदिश का मतलब इसका परिमाण एक है, हमें पांच का चाहिए तो पांच से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हमारा हो जाएगा पांच इंटू सी कैप का मान ये हमने पहले निकाला है थ्री आई अपॉन में रूट टेन और प्लस में यहां पर जे और अपॉन में रूट टेन। आप चाहो तो रूट टेन दोनों जगह से ना लिखो, इकट्ठा करके बटे में लिख लो, और ऐसा लिखा रहने दें तो भी कोई अंतर वाली बात नहीं है। ठीक है बच्चों, सिंपल सी बात, ये भी हमारी सिंपल सी है, कोई खास बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। यदि ए और बी दो सदिश, ए और बी और सी तीन सदिश दिए गए हैं, तो कहा गया है दो A minus B plus three C के समांतर एक मात्रक सदिश ज्ञात करो। सिंपल सी बात है भैया, हमें क्या करना है, ये तीनों सदिशों में तीनों सदस्यों से हमें ज्ञात करना पड़ेगा, क्या ज्ञात करना पड़ेगा? तीनों सदस्यों से ज्ञात करना पड़ेगा two A minus B plus three C का मान। देखिए पहले हम क्या करते हैं, तीनों सदस्यों को लिखेंगे। पहले हम तीनों सदस्यों को लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर सातवां है, एक सदिश हमारा ए दिया गया है, एक सदिश हमारा बी दिया गया है, एक सदिश हमारा सी दिया गया है। ए बी सी क्या क्या हमें देखो यहां पर सदिश ए बी सी दिए गए हैं। ए सदिश है i plus J plus K, i plus J plus K. एक दूसरा सदिश बी है जो दिया गया है दो आई माइनस जे, दो आई माइनस जे प्लस में थ्री के। और एक तीसरा सदिश है जो कि दिया गया है आई माइनस दो जे, आई माइनस दो जे, आई माइनस दो जे प्लस के। ये हमारा एक तीसरा सदिश सी दिया गया है। अब पूछा गया है एक सदिश ऐसा बताओ जो कि two A, two A minus में बी और प्लस में थ्री सी, ये हमारा एक सदिश ज्ञात करना है। इसको ज्ञात करना है। ये हमारा सदिश है two A minus B plus three C, two A minus B plus three C के समांतर एक सदिश, मात्रक सदिश ज्ञात करना है। वो बात की बात है, पहले इस सदिश को ज्ञात करो। इसमें क्या करना है, पहले वाले सदिश में दो से मल्टीप्लाई करना है, दो इंटू ए, ए का मतलब क्या है आई प्लस जे प्लस के। इसके बाद माइनस का निशान लगाओ, बी, बी सदिश को ये लिखो, ये क्या है आपको देखो लिखना है दो आई माइनस जे प्लस तीन के लिखना है। और इसके बाद प्लस में थ्री इंटू सी, सी सदिश ये हमारा है आई माइनस आई माइनस दो जे प्लस के, इस तरीके से लिखना है। अब बच्चों यहां पर देखो दो से मल्टीप्लाई कर दें तो दो आई हो जाएगा, प्लस में दो जे लिखना है, प्लस में दो के लिखना है। यहां पर माइनस में दो आई माइनस माइनस प्लस में एक जे माइनस में लिखो थ्री के, और यहाँ तीन से गुणा करोगे तो तीन आई लिखो, माइनस तीन दूनी छः जे लिख दो, और इसके बाद में प्लस में तीन के लिखना है। हिसाब किताब कर लो भाई, हिसाब किताब अपना दो आई माइनस का है, दो आई प्लस का है, ये तो कैंसिल हो जाएगा, तीन आई आपको यहां पर मिलेगा, तीन आई। चलो जे वाले का हिसाब किताब कर रहे हैं, तीन दो जे और एक जे तीन जे, और तीन जे में ये माइनस का छह जे आपको घटाना है तो माइनस के तीन जे मिल जाएंगे, ठीक है, माइनस का छह और प्लस के तीन, तो माइनस का तीन जे लिखना है। के वालों के वाले पदों का हिसाब किताब करो तो तीन के प्लस का है, तीन के माइनस का है, काम खत्म, प्लस में दो के आपको यहां से मिलेगा।
तो ये हमारा two A minus B plus three C सदिश ज्ञात हुआ है। इस सदिश के समांतर मात्रक सदिश ज्ञात करना है तो किसी भी सदिश के समांतर मात्रक सदिश बराबर क्या होता है, इसी के मापांक से भाग कर दो, आंसर आ जाएगा। देखो ध्यान से, हमें क्या करना है, इसका परिमाण ज्ञात करना है। Two A minus B plus three C, इसका परिमाण मतलब मोड का निशान लगा के आपको यहां पर लिखना होता है अंडर रूट, आई का गुणांक है तीन, इसका स्क्वायर, जे का गुणांक माइनस तीन, इसका भी स्क्वायर, प्लस यहाँ दो और इसका भी स्क्वायर। तो इस तरीके से ये हमें मिल जाएगा नौ, नौ और ये भी माइनस का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर नौ, दो दूनी चार, अठारह और चार बाईस। ठीक है, अब क्या करना है, मात्रक सदिश बराबर सदिश बटे मापांक, इसमें इससे भाग करना है। यहां पर लिखो सदिश two A minus B plus three C के समांतर मात्रक सदिश बराबर, मात्रक सदिश बराबर सदिश बटे सदिश का मापांक। सदिश कितना है आपको लिखना है three I minus three J और प्लस में टू के, और इसके मॉड से भाग करो, मापांक कितना है अंडर रूट बाईस, और इसी से भाग करके अलग अलग चाहो तो तीन बटे अंडर रूट बाईस लिखो इंटू आई माइनस तीन बटे अंडर रूट बाईस लिखो इंटू में जे, और इसी प्रकार यहाँ पर प्लस में दो बटे अंडर रूट बाईस के, इस तरीके से ये दिए इस सदिश के समांतर मात्रक सदिश हमारा मिल रहा है। ठीक है बच्चों, तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सात। जल्दी से नोट करें क्वेश्चन नंबर सात। चलो आगे बढ़ते हैं, आप क्वेश्चन नंबर आठ पर आए। देखो क्वेश्चन नंबर आठ हमारा है, दर्शाइए कि बिंदु ए बी सी तीन बिंदु दिए गए हैं, संरेख हैं, और बी द्वारा ए सी को विभाजित करने वाला अनुपात भी ज्ञात करिए। तीन बिंदु दिए हैं, तीनों बिंदु संरेख हैं। अच्छा भाई, तीनों बिंदु संरेख बिल्कुल हो सकते हैं। देखो कैसे करना है, तीन बिंदु अगर दिए जाएं और तीनों बिंदु संरेख हैं, मतलब ए बिंदु को बी से मिला दें, एक सदिश ए बी मिल जाएगा, उसका परिमाण निकालना। पूरी पहले प्रोसेस समझो कैसे कैसे करना है। एक सदिश कोई ए बी मिलेगा, उसका परिमाण निकाल लें, बी को सी से मिला दें तो एक सदिश कोई बी सी मिलेगा, उसका भी परिमाण निकाल लें, और फिर ए को सी से मिलाने वाला देखो इस तरीके से लिखो, एक सदिश ए है, एक सदिश बी है, एक सदिश ये सी, इन तीनों बिंदुओं, ये हमारे तीन बिंदु दिए गए हैं। कौन कौन से हैं देखो, पहला यहां पर है वन माइनस टू माइनस एट, ये है one minus two minus eight, ठीक है। यहां पर लिखो बी पांच जीरो माइनस दो, पांच जीरो माइनस दो, अच्छा भाई ठीक है। और इसके बाद सी है हमारा ग्यारह तीन सात, क्या लिखना है, ग्यारह तीन सात लिखना है, ठीक है। अब देखो बच्चों ध्यान से देखना है, ये हमारे तीन बिंदु दिए गए हैं और ये तीनों बिंदु हमें संरेख दिखाने हैं। पहले इतना काम करो कि पहले ये तीनों बिंदु संरेख हो जाएं। तो इसको अगर इससे मिला दें तो एक सदिश ए बी मिलेगा कि नहीं? देखो बिंदु ए जो दिखाई दे रहा है मूल बिंदु के सापेक्ष इस बिंदु ए का इससे सदिश बराबर हो जाएगा एक आई माइनस दो जे माइनस आठ के, बोलो हो जाएगा कि नहीं? फिर इसके बाद मूल बिंदु के सापेक्ष बिंदु बी का सदिश बराबर हो जाएगा पांच आई प्लस शून्य जे माइनस दो के, है ना। और इसी प्रकार सी बिंदु का इससे सदिश बराबर हो जाएगा ग्यारह आई प्लस तीन जे प्लस सात के। अच्छा, तो ए और बी को मिलाने वाला सदिश ए बी बराबर है, हम यहां पर बिल्कुल डायरेक्ट लिख लें। क्वेश्चन नंबर हमारा था, क्वेश्चन नंबर हमारा था आठवां, है ना, क्वेश्चन नंबर हमारा आठवां है। और ये सदिश ए बी बराबर हम बिल्कुल एकदम पहले जैसा अभी अभी एक प्रश्न हमने करवाया था कि भैया दो बिंदु दिए जाएं, दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश ए बी ज्ञात करना है तो क्या करते हैं, x two minus x one सीधा डायरेक्ट बिल्कुल कर सकते हो, पांच में से एक घटाओ इंटू में आई लिखो, प्लस जीरो में से दो माइनस का दो घटाओ तो माइनस माइनस प्लस का दो हो जाएगा, इंटू में जे लिखो, प्लस यहां पर माइनस दो में से आपको क्या करना है, ये माइनस माइनस प्लस में आठ इंटू में आपको जे और यहां पर के लिखना है, ठीक है, ये के लिखना है। तो इस तरीके से सदिश ए बी बराबर हमारा यहां पर चार आई मिलेगा, प्लस में दो जे लिखना है और प्लस में छह के लिखना है। अब सदिश ए बी का अगर हम परिमाण निकालना चाहें, मापांक निकालना चाहें तो अंडर रूट का निशान लगाओ, चार चौको सोलह, दो दूनी चार और छह छक्का छत्तीस, छत्तीस और चालीस और सोलह छप्पन, अंडर रूट छप्पन, ठीक है। चौदह चौको छप्पन, नहीं चौदह से बात नहीं बनेगी, हाँ चौदह चौको छप्पन मतलब दो अंडर रूट चौदह भी इसको लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते कि नहीं, दो अंडर रूट चौदह। अब बी और सी को मिला दें तो बीसी सदिश हमारा यहां से हमें बीसी सदिश मिल जाएगा। बीसी सदिश यहां पर निकालेंगे, बीसी सदिश बराबर कैसे निकालेंगे, वही पुराना काम करना है। देखो इसमें से इसको घटाओ, इंटू में आई लिखना है, ग्यारह माइनस पांच इंटू में आई लिख दें, प्लस यहां पर भी ऐसे ही तीन माइनस जीरो, तीन माइनस जीरो इंटू जे लिख दें, और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से सात में से घटाओगे माइनस दो तो माइनस माइनस प्लस का दो हो जाएगा, इंटू में के लिखना है। तो इस तरीके से ये 11 में से 5 घटा के हमें 6 आई मिल जाएगा, प्लस में तीन जे हमें यहां पर मिलेगा, प्लस में नौ के हमें यहां मिलेगा, ठीक है, बीसी सदिश मिलेगा। इस बीसी सदिश का परिमाण निकालेंगे तो हमें यहां पर लिखना पड़ेगा अंडर रूट छह का स्क्वायर छत्तीस, तीन का स्क्वायर नौ और नौ निम इक्यासी, और इस तरीके से यहां पर देखो दोनों को जोड़ो, ये हो गया नब्बे और नब्बे और छत्तीस ये एक सौ छब्बीस हो गया, है ना।
चौदह नंबर एक छब्बीस होता है तो नौ का वर्गमूल तीन, तीन अंडर रूट में चौदह इसको भी लिख सकते हैं। ठीक, अब देखो, अब सदिश एसी निकालो। सदिश एसी बराबर क्या होगा, ए और सी को मिलाने वाला सदिश एसी बराबर क्या करेंगे, काम वही करना है, ग्यारह में से एक घटाओ, ग्यारह माइनस एक इंटू आई प्लस तीन माइनस तीन माइनस माइनस प्लस में दो हो जाएगा इंटू में जे प्लस सात में से माइनस माइनस प्लस में आठ इंटू में के, और यहाँ पर आपको दस आई मिल रहा है, प्लस में पाँच जे लिखना है और ये पंद्रह के लिखना है। अब इसका परिमाण बोलो कितना होगा, एसी का परिमाण बराबर यहां से निकालेंगे अंडर रूट दस का स्क्वायर सौ, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस लिखना है। तो ये हमारा हो जाएगा अंडर रूट दो सौ पच्चीस में पच्चीस जोड़ दो, दो सौ पचास और सौ तीन सौ पचास, क्या लिखना है तीन सौ पचास। ठीक है, और तीन सौ पचास के भी अगर हम गुणनखंड करना चाहें तो, तो कितना देखो यहां पर कर लेते हैं, है ना, तीन दो पांच, और यहां पर लिख देते हैं तीन सौ पचास के गुणनखंड। देखो कुछ वर्गमूल से बाहर आएगा, पांच से काटो पांच सत्ते पैंतीस और ये जीरो, पांच से फिर काटो पांच, पांच एकम पांच, पांच चौको बीस, तो यहां से पांच अंडर रूट चौदह इसको लिख लो। ठीक है, कितना लिखना है, पांच अंडर रूट चौदह इकाई लिखना है। अब बोलो बच्चों, यहां पर आप ध्यान से देखो कि एक सदिश ए बी है, एक सदिश बी सी है, ए बी का परिमाण और बी सी का परिमाण अगर ए सी के परिमाण के बराबर आ जाए तो निश्चित बात है कि तीनों बिंदु संरेख कहे जाएंगे। देखो जैसे हम ये कहें कि एक ये हमारा दो सेंटीमीटर है, ये हमारा तीन सेंटीमीटर है, तो अब दो और तीन का योग पांच सेंटीमीटर अगर हो जाए तो इसका मतलब ये तीनों बिंदु आप संरेख कहोगे कि नहीं कहोगे? ये दो सेंटीमीटर, ये तीन सेंटीमीटर, तो अब ये पांच सेंटीमीटर हो जाए तो आप निश्चित कह सकते हो कि ये तीनों बिंदु एक रेखा में ही होंगे। अगर एक रेखा में नहीं होंगे तो ऐसा हो नहीं सकता। जैसे ये कहें कि ये दो सेंटीमीटर, यहां पर ये तीन सेंटीमीटर, तो आप देख लो अब ये पांच नहीं निकलेगा, है ना। ये तभी संभव है जब ये तीनों बिंदु एक रेखा में हो जाएं, तब इन दोनों का योग इसके बराबर निकलेगा। ये बात बिल्कुल कंफर्म तभी है जब तीनों बिंदु एक रेखा में होते हैं। तो बच्चों यहां पर देखो ए बी का परिमाण हमने निकाला है। देखो चूंकि ए बी का जो परिमाण है प्लस बी सी का जो परिमाण है, उन दोनों का योग बराबर में एसी का परिमाण निकला है। ध्यान से देखो ए बी का परिमाण कितना है, दो अंडर रूट चौदह है, प्लस यहां पर तीन अंडर रूट चौदह है, तो ये दोनों को जोड़ के आप पांच अंडर रूट चौदह लिखो। देखो या यहां पांच अंडर रूट चौदह आ रहा है कि नहीं, इसका मतलब आप कहोगे अतः ये तीनों बिंदु ए, बी व सी संरेख हैं। क्या लिखना है, ये तीनों बिंदु संरेख हैं। ये बात हमारी कंफर्म हो गई कि तीनों बिंदु संरेख हैं। अब एक बात इसमें यहां और पूछी गई है भाई, उसको भी समझो। एक ये बात पूछी है उसने कि बी द्वारा ए सी को विभाजित करने वाला अनुपात बताओ। बी जो बिंदु है वो AC को विभाजित कर रहा है, बिल्कुल खुलेआम दिखाई दे रहा है कि ये बी बिंदु दो टुकड़ों में AC को बांट रहा है। AC सदिश है जो उसको दो भागों में विभाजित कर रहा है, एक भाग ये है एक भाग ये है, तो किस अनुपात में कर रहा है यही तो पूछा गया है। तो आपको चलो यहां नहीं, नीचे अभी है जगह, यहीं लिख देते हैं। हमसे कहा गया है कि AB सदिश AB और सदिश BC का जो अनुपात है वो बता दो कितना होगा। तो आपको लिखना है यहां से यहां तक जो AB सदिश है इसका परिमाण हमने निकाला था कितना, दो अंडर रूट दो अंडर रूट चौदह। BC का परिमाण जो निकाला था वो कितना है, BC का परिमाण निकाला था वो हमारा है तीन अंडर रूट चौदह। तो अंडर रूट चौदह अंडर रूट चौदह को कैंसिल करोगे तो दो बटे तीन आएगा। तो ये सी बिंदु, सी बिंदु या सी जो बीच वाला बिंदु सी है वो हमारा AC सदिश को दो अनुपात तीन के अनुपात में विभाजित कर रहा है। क्या करना है, बिंदु सी AB और AC को, AB और BC को विभाजित कर रहा है किस अनुपात में, दो अनुपात तीन के अनुपात में विभाजित कर रहा है। यही आंसर है बच्चों, ठीक है। तो नोट करिए क्वेश्चन नंबर आठ है ये हमारा। आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर नौ पर, और ये हमारा क्वेश्चन नंबर नौवा है। देखो कहता है दो बिंदुओं P और Q, दो बिंदु दिए गए हैं, एक P बिंदु है, एक Q बिंदु है। इन दोनों को मिलाने वाली रेखा को एक अनुपात दो के अनुपात में बाह्यता विभाजित करने वाले बिंदु R का स्थित सदिश ज्ञात करना है, ठीक है। और यह भी दिखाना है कि बिंदु P जो है वो रेखाखंड P को PQ का मध्य बिंदु है। पहले ध्यान से इसको ऐसे समझो कि एक बिंदु ये हमारा हो गया P, और इस P बिंदु का स्थित सदिश दिया गया है टू ए प्लस बी, ठीक है। और इसके बाद एक दूसरा बिंदु Q दिया गया है, ये Q बिंदु है और इस Q बिंदु का स्थित सदिश दिया गया है a माइनस थ्री बी दिया गया है। इन दोनों को मिलाने से जो रेखाखंड PQ बनेगा उस PQ रेखाखंड को बाह्यता विभाजित करने वाला बिंदु कोई है R। जो R बिंदु है बाह्यता विभाजन कर रहा है, ये R बिंदु रेखा PQ को एक अनुपात दो के अनुपात में विभाजित करता है। तो मान लेते हैं PQ के बाहर कहीं इधर मान लेते हैं ये हमारा कोई R बिंदु है, ठीक है, जो कि इस रेखा को एक अनुपात दो के अनुपात में विभाजन कर रहा है। यहां पर लिख लेते हैं, ये आर बिंदु है। इस रेखा PQ को देखो यहां से इसको ऐसे मिला दें तो ये हमारा हो जाएगा एक और ये टोटल हमारा हो जाएगा दो। ये प्रश्न कहता है कि ये रेखा PQ को ये आर बिंदु एक अनुपात दो के अनुपात में बाह्यता विभाजन कर रहा है, तब इस विभाजन बिंदु आर जो बाह्यता विभाजन कर रहा है, इस बाह्यता विभाजन बिंदु आर के स्थित सदिश को ज्ञात करना है। यहां पर लिखो, आपको इस तरीके से लिखना है, बाह्यता विभाजन, बाह्यता विभाजित बिंदु आर का स्थित सदिश, का स्थित सदिश हमसे पूछा गया है। तो आपको क्या करना है, बाह्यता विभाजित बिंदु आर का स्थित सदिश बराबर कैसे ज्ञात करोगे, बाह्यता विभाजन के लिए माइनस होता है, है ना। तो को ये हमारा हो गया m1, इसको लिख दें ये m2 हो गया, ये हमारा P और ये हमारा Q। तो इस तरीके से लिखो m1 one into Q, है ना, m1 one into Q minus में लिखना है m2 into P और अपॉन में लिखना है m1 one minus M two. ये बाह्यता विभाजन करने वाला बिंदु का स्थित सदिश ज्ञात हो जाएगा, है ना। आर बिंदु का स्थित सदिश बराबर m1 को क्या लिखना है वन, Q को लिखना है आपको a minus three B लिखना है, फिर minus M two, M two को दो लिखना है, P, P बिंदु का स्थित सदिश बराबर यहां पर दिया गया है, देखो दो ए प्लस बी दिया गया है और नीचे बटे में क्या लिखना है, एक माइनस दो लिखना है, ठीक है, M one minus M two लिखना है। एक से गुणा करेंगे तो ये ए माइनस में तीन बी माइनस में दो एकम दो का दो में गुणा दो दूनी चार ए लिखो, फिर प्लस माइनस ये माइनस हो जाएगा, दो से बी में गुणा दो बी लिखना है, नीचे बटे में माइनस में एक। क्लियर है। तो यहां पर देखो माइनस का चार ए में से एक ए घटाओगे तो माइनस में मिलेगा तीन ए, और यहां पर माइनस में लिखना है पांच बी और फिर नीचे बटे में लिखना है माइनस में एक। ऊपर से माइनस कॉमन लेके इस माइनस को कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा तीन ए प्लस में लिखना है पांच बी। इतनी बात ठीक है बच्चों। ये तीन ए प्लस पांच बी ये हमारा आर बिंदु का स्थित सदिश निकला है, ठीक है, यही हमसे पूछा गया था। इसके बाद में यह भी हमें दिखाना है, कहता है दर्शाइए कि बिंदु P रेखाखंड आर क्यू का मध्य बिंदु है। मतलब ये P बिंदु जो है वो आर क्यू का मध्य बिंदु है। देखो आर बिंदु का स्थित सदिश हमने यहां निकाल लिया है तीन ए प्लस पांच बी प्लस पांच बी, ये हमने आर बिंदु का स्थित सदिश निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, आर और क्यू को मिलाने वाला रेखाखंड जो आर क्यू है उसका मध्य बिंदु ये हमें सिद्ध करके दिखाना है। तो आपको यहां लिखना है रेखाखंड, रेखाखंड आर क्यू का मध्य बिंदु, का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु का स्थित सदिश बराबर यहां से निकालोगे, स्थित सदिश बराबर कैसे लिखना होता है, मध्य बिंदु का स्थित सदिश बराबर क्या होता है, दोनों का योग बटे दो लिखना है। आपको लिखना है देखो three A plus five B और इसमें प्लस का निशान लगा के लिखना है ए माइनस में थ्री बी और नीचे बटे में दो। तो ये हमारा देखो आर क्यू का मध्य बिंदु का स्थित सदिश ज्ञात हो जाएगा। यहां देखो तीन ए और ए के मतलब चार ए लिखना है, पांच बी में से तीन बी को घटा के प्लस में दो बी लिखना है, नीचे बटे में लिखा है दो। ध्यान से देखो ऊपर से दो कॉमन लेंगे तो दो ए प्लस में बी और नीचे बटे में दो से दो आप कैंसिल आउट कर दो, तो दो ए प्लस बी हमें मिल जाएगा। और दो ए प्लस बी बराबर क्या है, बिंदु पी का स्थित सदिश है, बिंदु पी का स्थित सदिश है। इसका मतलब है कि बिंदु जो P है वो वास्तव में आर क्यू का मध्य बिंदु है। ठीक है, यही हमें सिद्ध करना था। ठीक है बच्चों, ये बहुत ही खास प्रश्न है, उन्नीसवां नौवां नंबर है प्रश्न का। चलिए इसको नोट करते हैं और इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। देखो दसवें में ऐसा कहा गया, एक समांतर चतुर्भुज की संलग्न भुजाएं दी गई हैं, दोनों संलग्न भुजाएं दी गई हैं, जिसके विकर्ण के समांतर एक मात्रक सदिश ज्ञात करना है और समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल भी ज्ञात करना है। देखो इसको भी एक चित्र बनाना पड़ेगा, ध्यान से देखो। चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दसवां। देखो दसवां प्रश्न है, यहां पर इस तरीके से दसवां प्रश्न में लिखा है कि एक समांतर चतुर्भुज आपको यहां पर बना लेना है। देखो ये हमारा हो गया एक समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसके आमने सामने की भुजाएं बिल्कुल समांतर होती हैं और बराबर भी होती हैं। ये हमारा ए बी सी डी ये समांतर चतुर्भुज है, जिसकी संलग्न भुजाएं हम कह सकते हैं ये ए बी भुजा और ये ए डी भुजा, ये संलग्न भुजाएं कह सकते हैं, जो कि हमें प्रश्न में यहां दी गई हैं। ये हमें दी गई हैं टू आई, ये हमारा दिया गया है ए बी सदिश दिया गया है। देखो कितना, टू आई माइनस चार जे और प्लस में पांच के। ठीक है, इसको ए मान लिया हमने, ये ए हो गया, ठीक है, ए सदिश। और ये सदिश हमारा बी, ये भी हमारा दिया गया है बी सदिश, I minus two J, I minus में टू जे माइनस में थ्री के ऐसा दिया गया है। अच्छा, इस सदिश को देखो ध्यान से, जो ये सदिश है बिल्कुल यही सदिश ये हमारा हो जाएगा। बी सदिश यहां पर लिख देते हैं i minus two j, i minus में लिखो टू जे माइनस में थ्री के, और इसमें इसका देखो जो विकर्ण होगा बच्चों इस तरीके से एसी द्वारा दिया जाएगा। प्रश्न में कहता है कि एक समांतर चतुर्भुज जिसकी संलग्न भुजाएं दी गई हैं और इसके विकर्ण के समांतर एक मात्रक सदिश ज्ञात करना है। मतलब ये विकर्ण जो एसी दिखाई दे रहा है तो उसको आप बड़े आराम से ऐसे ज्ञात कर सकते हो, विकर्ण एसी बराबर, देखो त्रिभुज का नियम लगा दें A B plus B C, बिल्कुल सही बात है, मतलब ए सदिश प्लस बी सदिश दोनों को जोड़ के हम सदिश एसी ज्ञात कर सकते हैं, विकर्ण ज्ञात कर सकते हैं। तो यहां से हमें क्या लिखना है, दो आई माइनस में चार जे प्लस में लिखना है पांच के और प्लस बी, बी का मतलब लिखना है आई माइनस में दो जे माइनस में तीन के लिखना है। तो इस तरीके से दो आई और एक आई को योग करके हम तीन आई लिखेंगे, माइनस में छह जे लिखेंगे और प्लस में दो के लिखेंगे। क्लियर है बच्चों? इसके बाद में अगर एसी विकर्ण के समांतर एक मात्रक सदिश ज्ञात करना है तो मात्रक सदिश बराबर होता है सदिश बटे सदिश का मापांक। तो एसी का हम मॉड और निकालेंगे, एसी सदिश इसका परिमाण निकालेंगे तो ये होता है अंडर रूट, लिखना है तीन का स्क्वायर प्लस माइनस छह का स्क्वायर प्लस में दो का स्क्वायर। ठीक है, अब तीन का स्क्वायर नौ होता है, माइनस का प्लस तीन का छह का स्क्वायर छत्तीस लिखना है, दो का स्क्वायर चार लिखना है। तो यहां पर देखो चालीस और उनचास का वर्गमूल सात। क्लियर है? अच्छा भैया, अब हमें क्या करना है, एसी के अनुदिश विकर्ण एसी के अनुदिश मात्रक सदिश, एसी के अनुदिश, अनुदिश कहें या समांतर भी कह सकते हैं, है ना, एसी के समांतर मात्रक सदिश, समांतर मात्रक सदिश। ठीक है, मात्रक सदिश बराबर क्या होता है, सदिश बटे एसी सदिश लिख दें और उसके मापांक मतलब एसी के मॉड से भाग करना है। एसी सदिश कितना है, देखो ये लिखना है थ्री आई माइनस छह जे लिखना है प्लस में दो के और नीचे बटे में सात लिखना है। अलग अलग डिवाइड करना चाहो तो अलग अलग डिवाइड भी कर सकते हो। तीन बटे सात आई माइनस छह बटे सात जे और प्लस में दो बटे सात के, इस तरीके से आपको सदिश एसी जो है ना, विकर्ण एसी है, उसके समांतर मात्रक सदिश इस ये लिखना है। ठीक है बच्चों, अब साथ साथ में एक बात और पूछी गई है कि इसका क्षेत्रफल भी बताओ। तो बच्चों ये भी पता है कि समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वो हमारा होता है ए क्रॉस बी निकालें और उसके परिमाण को हम यहां पर लिखेंगे। ये हमारा समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है। पहला काम ये है कि ए क्रॉस बी निकालोगे सारणिक से, है ना, यहां लिखना है आई जे के, और इसके बाद में यहां पर देखो ए सदिश जो है ना वो ये लिखा है, इसका दो माइनस चार पांच लिखना है, दो माइनस चार पांच लिखना है। बी सदिश है इसका, देखो आई का गुणांक एक है, जे का गुणांक माइनस दो है, के का गुणांक माइनस तीन है, ठीक है। और यहां से आई के सापेक्ष पहले इसका प्रसार करेंगे, माइनस माइनस प्लस, चार और तीन का गुणा चार तिया बारह लिखते हैं, फिर माइनस पांच दूनी दस, माइनस का माइनस माइनस प्लस का दस हो जाएगा, माइनस जे लिखेंगे और यहां पर तीन दूनी छह, माइनस का छह, माइनस में पांच एकम पांच, प्लस में के लिखेंगे और यहां पर इसको कैंसिल करके माइनस का लिखना है चार, फिर माइनस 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 प्लस का हो जाएगा चार। और बच्चों ध्यान से देखो तो इसको यहां से बाईस आई लिखेंगे, यहां पर माइनस में आई माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, है ना, ग्यारह माइनस माइनस प्लस ग्यारह जे लिखना है, प्लस में ग्यारह जे हो जाएगा और ये हमारा के वाला जो है ना वो जीरो हो जाएगा, जीरो के। अब इसका हमें ए क्रॉस बी का, ए क्रॉस बी का यहां से मॉड निकालना है, परिमाण निकालना है, तो अंडर रूट यहां लिखना है बाईस का स्क्वायर प्लस ग्यारह का स्क्वायर और ये प्लस जीरो तो है, कोई बात नहीं है, तो बराबर में ध्यान से देखो ग्यारह का स्क्वायर दोनों जगह से कॉमन ले सकते हो, ग्यारह का स्क्वायर लेकिन वर्गमूल से बाहर निकालोगे ग्यारह मिलेगा और अंडर रूट के अंदर आपको लिखना है यहाँ ग्यारह दूनी बाईस, दो बचा ना, दो का स्क्वायर चार लिखो, प्लस यहाँ एक बचेगा, एक का स्क्वायर एक लिखना है, तो इस तरीके से ग्यारह इंटू अंडर रूट पांच वर्ग इकाई लिखना है। क्या लिखना है? वर्ग इकाई। ये हो गया इस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है? ए क्रॉस बी का मॉड निकालना है। तो यहां से ए क्रॉस बी हमने निकाल लिया है और फिर इसका मापांक हमने निकाला तो ग्यारह अंडर रूट पांच निकला है और यही इसका समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखिए, ग्यारहवें प्रश्न में कहता है कि दर्शाइए कि ओ एक्स, ओ वाई और ओ जेड अक्षों के साथ बराबर झुके हुए सदिश की दिक कोसाइन, दिक कोसाइन या दिक को जाए एक ही बात है, प्लस माइनस एक बटे अंडर रूट तीन कॉमा एक बटे अंडर रूट तीन कॉमा एक बटे अंडर रूट तीन है। देखो ध्यान से समझना है, हमें यहां पर ऐसा दिया गया है, पहले इसको रब करो, तो यहां पर देखो इस तरीके से दिया गया है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर है ग्यारहवां और यहां दिया गया है कि कोई दिखाइए कि ओ एक्स, ओ वाई और ओ जेड अक्षों के साथ बराबर झुके हुए सदिश की दिक कोसाइन, दिक कोसाइन या दिक कोज्याएं दोनों एक ही बातें हैं, एक बटे अंडर रूट तीन कोमा एक बटे अंडर रूट तीन कोमा एक बटे अंडर रूट तीन है। माना कोई सदिश है और उस सदिश की अक्षों अर्थात O X, O Y, O Z के साथ झुकाव समान है, तो माना सदिश का O X comma O Y comma O Z अक्षों से झुकाव अल्फा है, झुकाव क्या लिख दें, अल्फा है, तब हम ये कह सकते हैं कि उस सदिश का जो दिक कोज्याएं होंगी वो कॉस अल्फा, एल बराबर आपको लिखना है कॉस अल्फा, एम बराबर भी लिखना है देखो कॉस अल्फा, और एन बराबर भी आपको लिखना है कॉस अल्फा ही लिखना है, क्योंकि तीनों अक्षों से एक्स अक्ष से, वाई अक्ष से, जेड अक्ष से, तीनों अक्षों से सदिश का झुकाव समान है। इसका मतलब तीनों अक्षों से जो दिक् कोज्याएं हैं वो समान निकलेंगी, मतलब L बराबर कॉस अल्फा, M बराबर कॉस अल्फा, N बराबर भी कॉस अल्फा। एक्स अक्ष से अल्फा झुकाव होता है तो L बराबर कॉस अल्फा होता है, वाई अक्ष से सदिश का झुकाव अगर बीटा होता है तो उसकी दिक् कोज्या M बराबर कॉस बीटा हो जाती है, है ना। और जेड अक्ष के अगर झुकाव गामा होता है तो दिक् कोज्या n बराबर कॉस गामा हो जाती है। यहां पर झुकाव समान है, तीनों अक्षों से झुकाव समान है, इसलिए L बराबर कॉस अल्फा, M बराबर कॉस अल्फा और N बराबर कॉस अल्फा। क्योंकि हमें यह भी पता है कि L square plus M square plus N square बराबर क्या होता है, एक होता है। अतः आप यहां से L का मतलब कॉस अल्फा और इसका स्क्वायर, इसी प्रकार कॉस स्क्वायर अल्फा और इसी प्रकार n को भी हम कॉस स्क्वायर अल्फा यहां लिख के बराबर एक लिख दें। यहां से तीनों को जोड़ के लिखें तो तीन कॉस स्क्वायर अल्फा बराबर एक, या फिर इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर अल्फा बराबर एक बटे तीन, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि कॉस अल्फा बराबर में plus minus one by root three. ठीक है, मतलब L भी इतना ही, M भी इतना है। कॉस अल्फा देखो सभी तो कॉस अल्फा ही के बराबर हैं, मतलब L बराबर भी कॉस अल्फा है, M बराबर भी कॉस अल्फा है, N बराबर भी कॉस अल्फा है। इसका मतलब ये हुआ कि L बराबर भी आपका plus minus one by root three है, M बराबर भी plus minus one by root three है और N बराबर भी plus minus one by root three है। मतलब कह सकते हैं दिक् कोज्याएं कितनी है, plus minus एक बटे रूट थ्री, एक बटे रूट थ्री, एक बटे रूट थ्री, और ये हमारी दिक् कोज्याएं हमसे प्रूव करवाई गई थी। ठीक है, अगर कोई सदिश अक्षों से समान झुका हुआ है तो उसकी दिक् कोज्याएं कितनी होती हैं, one by root three, one by root three, one by root three. L बराबर भी एक बटे अंडर रूट तीन, एम बराबर भी एक बटे अंडर रूट तीन और एन बराबर भी एक बटे अंडर रूट तीन, प्लस माइनस में। ठीक है, चलिए भाई ये भी आपका क्लियर हो गया। इसके और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारहवां देखो। बारहवां प्रश्न है, एक सदिश ए है, एक बी है और एक सदिश सी दिया गया है। एक ऐसा सदिश हमें ज्ञात करना है, ऐसा सदिश डी ज्ञात करना है जो ए और बी दोनों पर लंब हो तथा सी डॉट डी बराबर पंद्रह हो। इसको थोड़ा ध्यान से समझना है, बड़ा ही कमाल का प्रश्न है बच्चों, अच्छा प्रश्न है और ये आपको काफी बार परीक्षा में आपसे पूछा गया है। चलिए देखो इसको, ये प्रश्न हमारा है, क्वेश्चन नंबर हमारा है ये बारहवां, और यहाँ इस बारहवें प्रश्न में एक सदिश ए बराबर हमें दिया गया है। देखो कितना लिखेंगे, i plus चार जे प्लस टू के, आई प्लस चार जे प्लस टू के। ठीक है भाई, ए सदिश हो गया। एक सदिश बी बराबर हमें यहां पर दिया गया है थ्री आई माइनस में टू जे प्लस में सेवन के, और एक सदिश सी बराबर और दिया गया है, देखो एक सदिश सी बराबर है two i minus j, two i minus में j, two i minus j plus में फोर के। अब कहता है एक सदिश डी और ज्ञात करो, वो वो डी सदिश है कैसा, जो ए और बी दोनों पर लंब है। देखो एक सदिश कोई डी ज्ञात करना है ना, सदिश डी ज्ञात करना है, डी ज्ञात करना है जो सदिश डी ए और बी दोनों पर लंब है, जो ए तथा बी दोनों पर लंब है, बी दोनों पर लंब है, दोनों पर लंब है, ये प्रश्न में हमें दिया गया है। तथा साथ साथ में ये भी दिया गया है कि सी डॉट डी जो है ना वो पंद्रह है, ये भी हमें दिया गया है। अब समझो, असली बात तो ये है कि डी सदिश हमें ज्ञात करना है, तो डी सदिश है क्या, ए और बी दोनों पर लंब है, तो बच्चों ए और बी दोनों पर लंब सदिश पहले ज्ञात करो। ए व बी, सदिश ए और सदिश बी पर लंब सदिश, लंब सदिश बराबर क्या लिखना है आपको यहां पर, ए और बी दोनों पर लंब सदिश बराबर कैसे ज्ञात करते हैं, ए क्रॉस बी एक ऐसा सदिश होगा जो ए और बी दोनों पर लंब होगा। ए क्रॉस बी निकालेंगे और ये सदिश ए क्रॉस बी जो होगा वो ऐसा सदिश होगा जो दोनों पर लंब होगा, मतलब ए पर भी लंब होगा और बी पर भी लंब होगा। तो ये ए क्रॉस बी हम यहां से कैसे निकालते हैं, सार्डिक से इसको ऐसे करते हैं, आई जे के लिखेंगे और इसके बाद यहां पर वन फोर टू, ठीक है, वन फोर टू लिखना है। बी में देखो आई जे के के गुणांक कितने हैं, तीन माइनस दो सात, तीन माइनस दो सात लिखना है। ठीक है भाई, तो ये हमारा हो गया ए क्रॉस बी। इसका प्रसार करेंगे तो इस तरीके से देखो चार सत्ते अट्ठाईस लिखेंगे, फिर माइनस माइनस प्लस चार एकम चार दो, दो दूनी चार लिखना है। ठीक है, फिर इसके बाद माइनस में जे लिखो और इसको कैंसिल करने के बाद एक सत्ते सात लिखोगे, माइनस तीन दूनी छः लिखोगे, बिल्कुल ठीक है। प्लस में के लिखना है और इसके बाद में यहाँ दो एकम दो, माइनस में दो लिखो, फिर माइनस का तीन चौको बारह लिख दो। तो यहां पर इनको दोनों को जोड़ के लिखेंगे बत्तीस आई, फिर यहां पर आपको लिखना है माइनस में एक जे बचेगा, बिल्कुल ठीक है, और यहां पर माइनस में लिखना है चौदह के लिखना है। तो ये एक सदिश हमारा हो गया जो ए और बी दोनों पर लंब है। मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, मान लिया कि ये हमारा डी सदिश मिला है, माना डी सदिश है वो हम इस तरीके से इसमें लैम्डा से गुणा कर दें तो ये हमारा बत्तीस आई माइनस जे माइनस चौदह के, ठीक है, ये डी सदिश है जो ए और बी दोनों पर लंब है, है ना। किसी भी अचर से गुणा कर दें, अगर ये लंब है तो फिर ये भी तो लंब ही हो जाएगा। इसको हमने मान लिया ये डी सदिश है, ठीक है। किसी भी अचर से गुणा करें, ये अगर लंब सदिश है तो अचर से गुणा करने पर ये सदिश जो मिलेगा वो भी आपका लंब सदिश ही होगा, जो ए और बी दोनों पर लंब होगा। ठीक है, ये डी सदिश हमें ज्ञात करना है। इसके बाद हमें यहां पर दिया गया है, क्योंकि दिया है, क्योंकि दिया है कि C डॉट डी बराबर पंद्रह दिया गया है। अच्छा, C की वैल्यू कितनी है, तो कोई ये लिखा है C का मान टू आई लिखना है, two i minus J plus में फोर के और डॉट करना है डी से, डी का मतलब है लैम्डा इंटू में बत्तीस आई माइनस जे माइनस में चौदह के लिखना है, ठीक है, और बराबर में इधर लिखो पंद्रह। डॉट गुणा देखो ये लैम्डा अपना ज्यों का त्यों लिखना है। अब डॉट गुणा करते कैसे हैं आपको पता है, केवल आई से आई का गुणा एक हो जाएगा, जे से जे का गुणा एक हो जाएगा, के से के का गुणा एक हो जाएगा, बाकी सब शून्य हो जाएंगे। तो यहां पर बत्तीस दूनी चौसठ, आई और I dot करोगे एक, इसी प्रकार माइनस एक माइनस एक प्लस का एक लिखोगे, जे डॉट जे करोगे एक, और ये के डॉट के करोगे तो एक हो जाएगा चार और चौदह का गुणा चौदह चौको छप्पन, माइनस में आपको लिखना है छप्पन और यहां पर बराबर में लिखना है पंद्रह। क्लियर है? अब देखो, चलो यहीं कर देते हैं, ध्यान से देखो, ये लैम्डा हमारा है और इनका हिसाब किताब करो तो ये पैंसठ है, पैंसठ में से छप्पन घटा दें तो पैंसठ में से छप्पन घटाएंगे तो नौ बचेगा, है ना। नौ लिखेंगे, बराबर लिखें पंद्रह, और यहां से हम लैम्डा का मान निकालेंगे तो पंद्रह बटे में नौ, तीन पंचे पंद्रह, तीन त्रिक नौ, तो लैम्डा का मान यहां से हमें क्या मिल गया है, पांच बटे तीन। और इस लैम्डा के मान को आपको यहां रख देना है, तो समझो डी सदिश जो पूछा गया था वो ज्ञात हो जाएगा, है ना। इसलिए सदिश डी बराबर क्या लिखोगे, देखो यहां पर नंबर एक डाल देते हैं, इसमें रख दें लैम्डा का मान, यहां लिख देते हैं लैम्डा बराबर पांच बटे तीन, समीकरण एक में रखने पर, में रखने पर सदिश डी बराबर हमें यहां से मिल जाएगा। लैम्डा का मान लिखेंगे पांच बटे तीन और इंटू में लिखना है बत्तीस आई, क्या लिखना है यहां पर बत्तीस आई, फिर इसके बाद माइनस में जे, फिर माइनस में चौदह के लिखना है, ठीक है। तो बस समझो यही आंसर है। चाहो तो पांच का सब में गुणा करो, पांच दूनी दस और पांच तिया पंद्रह और एक सोलह, एक सौ साठ बटे में तीन आई माइनस में पांच बटे में तीन इंटू जे माइनस में चौदह पंच सत्तर बटे में तीन इंटू के, और यही हमारा अभीष्ट सदिश है जो हमसे पूछा गया। ये सदिश ए और बी दोनों सदिशों पर लंब है, ये सदिश ए और बी दोनों सदिशों पर लंब है तथा इस सदिश का डी के साथ अगर अदिश गुणा किया जाए तो गुणनफल पंद्रह मिलेगा, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर बारह में अच्छा प्रश्न है बच्चों, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है और इसको आप अच्छे से नोट कर लें, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरहवें पर। और अब देखो तेरहवां प्रश्न है, लिखता है सदिश i plus J plus K का सदिशों इसका और इसका योगफल की दिशा में मात्रक सदिश के साथ अदिश गुणन एक के बराबर है तो लैम्डा का मान बताओ। मतलब सीधा कि इस सदिश का इन दोनों सदिशों के योग की दिशा में मात्रक सदिश याद करना है और उस मात्रक सदिश का इस सदिश के साथ अदिश गुणा बराबर एक लिखना है, लैम्डा का मान निकल के आएगा। देखो ध्यान से, पहले हमें आगे जो दो सदिश दिए गए हैं इनका दोनों का योग करना है। तो आपको यहां लिखना है सदिश, सदिशों, कौन कौन से सदिशों का योग करना है, two i plus four j minus five k, और आगे एक सदिश दिया गया है lambda i plus two j plus three k का योगफल का सदिश ज्ञात करना है, का योगफल का सदिश, योगफल का सदिश ज्ञात करना है। इन दोनों का योगफल का सदिश थोड़ी देर के लिए हमने सी मान लिया, तो हमें दोनों सदिशों का योग देखो कैसे करना है। यहां लिखना है दो आई प्लस चार जे माइनस पांच के और इसके साथ योग करना है lambda i plus two j plus three k से इसको जोड़ना है।
जोड़ते कैसे हैं, हमें आई से आई को जोड़ना पड़ता है। यहाँ आई कॉमन मिल जाएगा तो दो प्लस लैम्डा लिखेंगे आई कॉमन, ठीक है। जे और जे को जोड़ेंगे तो चार और दो छह जे लिखना है। के और के को जोड़ेंगे तो माइनस में दो के मिलेगा, ठीक है। ये माइनस का पांच है, दो तीन के प्लस का है, माइनस में दो के मिल जाएगा। तो ये हमने योगफल के योगफल का सदिश, इन दोनों सदिशों का योगफल का सदिश ज्ञात किया है। और इस योगफल के अनुदिश या इसी दिशा में कह सकते हैं, योगफल की दिशा में मात्रक सदिश कैसे ज्ञात करेंगे, इसका परिमाण से भाग करेंगे। हम यहां से इसका परिमाण निकालें, हम सदिश सी का अर्थात योगफल की जो सदिश है उसका परिमाण निकालें तो किसी भी सदिश का परिमाण बराबर होता है अंडर रूट, यहाँ आई का गुणांक है टू प्लस लैम्डा का स्क्वायर प्लस यहाँ छह का स्क्वायर छत्तीस लिखना है, माइनस दो का स्क्वायर प्लस का चार लिखना है। तो इस तरीके से सदिश सी का परिमाण बराबर हो गया टू प्लस लैम्डा का स्क्वायर प्लस दोनों का जोड़ कर दे छत्तीस और चार चालीस लिखना है, ठीक है बच्चों। अब सी सदिश का मात्रक सदिश बराबर कैसे ज्ञात करोगे, योगफल के अनुदिश मात्रक सदिश बराबर हो जाएगा सी बटे में सी का मॉड, ठीक है। सी सदिश कितना है, देखो लिखना है two plus lambda into I, इसके बाद प्लस में लिखना है छह जे, फिर माइनस में टू के, और यहां पर इसका जो परिमाण है उससे भाग करना है तो परिमाण बराबर है कितना, टू प्लस लैम्डा का स्क्वायर प्लस में चालीस, ठीक है। ये मात्रक सदिश है। अब हमें ये दिया गया है कि इस मात्रक सदिश और इस सदिश का अदिश गुणा कर दें तो बराबर एक दिया गया है। इस सदिश का और मात्रक सदिश का योगफल के अंदर जो मात्रक सदिश आया है उसका और इसका अदिश गुणन बराबर एक हमें दिया गया है। यहां लिख देते हैं दिया है, देखो यहां लिख देते हैं दिया है, क्या दिया गया है कि ए सदिश, ये मान लो थोड़ी देर के लिए ये ए सदिश है, है ना, और इसके साथ में जो हमने योगफल के अनुदिश सदिश इकाई सदिश ज्ञात किया है उसका अदिश गुणा बराबर एक दिया गया है, ठीक है। ए मतलब ये सदिश हमने ए मान लिया है, ए बराबर इसको लिख सकते हो, ठीक है। ये ए सदिश है और इस ए सदिश के और ए सदिश है ये, और ये जो योगफल के अनुदिश मात्रक सदिश है उनका दोनों का अदिश गुणा बराबर एक लिख लो, ठीक है। तो इसको लिखना है I plus J plus K, और इसमें जो मात्रक सदिश है उसको लिखना है two plus lambda into I और प्लस छह जे माइनस दो के, प्लस छह जे माइनस में दो के, और इसके बाद में इसका अदिश गुणा है ना, और बटे में क्या करना है, अंडर रूट लिखना है टू प्लस लैम्डा का स्क्वायर प्लस में चालीस, ठीक है। तो ये सी हो गया, सी कैप हो गया, मतलब मात्रक सदिश हो गया, और इसका अदिश गुणा करके बराबर क्या लिखना है, एक, ठीक है भाई।
गुणा अदिश करते कैसे हैं, आई से आई का गुणा एक होता है, जे से जे का गुणा एक होता है, के से के का गुणा एक होता है, बाकी सब शून्य हो जाएंगे। तो बच्चों यहां से हमें लिखना है, देखो आई और आई दो प्लस लैम्डा लिखना है, आई और आई का डॉट गुणा एक लिखना है, जे और जे का डॉट गुणा एक लिखना है तो ये प्लस में छः लिखना है, यहाँ पर के और के का डॉट गुणा एक लिखना है तो माइनस में दो मिलेगा और नीचे बटे में अंडर रूट दो प्लस लैम्डा का स्क्वायर प्लस में चालीस बराबर यहाँ लिखेंगे एक। अब इसको हल करके लैम्डा का मान हमें मिल जाएगा और यही पूछा गया है। तो एक काम करते हैं, देखो ध्यान से, ऊपर आपको ये सीधा सीधा दिखाई दे रहा होगा कि भैया माइनस का दो है, ये प्लस का दो है, कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर हमें मिल जाएगा लैम्डा प्लस छः और नीचे हम यहां से अंडर रूट में लिखेंगे, चाहो तो इसका स्क्वायर तोड़ दें एक बार, दो का स्क्वायर चार प्लस लैम्डा का स्क्वायर प्लस में यहां लिखो चार लैम्डा प्लस में लिखो चालीस और बराबर में एक। क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको ऐसे लिख दें, लैम्डा प्लस छः का होल स्क्वायर लैम्डा प्लस छः बराबर ऐसे लिख दें एक बार, इसका यहां गुणा हो जाएगा तो आपको लिखना है अंडर रूट में लैम्डा स्क्वायर प्लस में चार लैम्डा प्लस में चालीस प्लस चार बराबर चवालीस लिखना है। ठीक है बच्चों, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दें तो वर्गमूल का निशान आगे वाला खत्म हो जाएगा, इस पर वर्ग का निशान करें तो ये हमारा लैम्डा प्लस छह का होल स्क्वायर हो जाएगा बराबर, यहां वर्गमूल का निशान खत्म तो लैम्डा स्क्वायर प्लस में चार लैम्डा प्लस में चवालीस। ठीक है बच्चों, इतनी बात। अच्छा भाई, इसका स्क्वायर तोड़ो तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, देखो लैम्डा का स्क्वायर प्लस छह का स्क्वायर छत्तीस प्लस छह दूनी बारह लैम्डा लिखना है बराबर में लैम्डा स्क्वायर प्लस में चार लैम्डा प्लस में चवालीस लिख लें और ये हमारा लैम्डा स्क्वायर पूरा कैंसिल। ठीक है, ये चार लैम्डा इधर ले आओगे, चलो यहां लिख देते हैं, देखो ये चार लैम्डा इधर आएगा, बारह में से चार घट के आठ लैम्डा मिल जाएगा। कितना लिखना है, आठ लैम्डा। ये छत्तीस इधर ले जाएंगे तो चवालीस में से छत्तीस घटाएं तो अभी आठ मिलेगा। तो बच्चों सीधा सीधा देखो आठ बटे आठ करो और लैम्डा का मान हमें एक मिल रहा है। ठीक है, और यही हमसे पूछा गया था कि भाई लैम्डा का मान क्या होगा अगर इन दोनों के योगफल के अनुदिश इकाई सदिश हमने निकाला और फिर इकाई सदिश और इस सदिश का अदिश गुणा बराबर एक दिया गया है और बस इतना काम करते करते हल करा है तो भैया लैम्डा का मान एक मिल गया है। ठीक है, चलिए किसी प्रकार की बच्चों कोई भी असुविधा अगर है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, है ना। तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदहवां। ठीक है, चौदहवां प्रश्न देखो बच्चों, इसको रब कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदहवें पर आते हैं।
और अब ये है हमारा क्वेश्चन नंबर चौदहवां, कहता है यदि ए बी सी समान परिमाण वाले परस्पर लंबवत सदिश हैं, मतलब दो बातें हो गई यहां पर कि भैया ए बी सी समान परिमाण वाले सदिश हैं, मतलब दो तीनों के जो परिमाण हैं वो समान दिए गए हैं, और ये भी साथ साथ में कहा गया है कि ये परस्पर लंबवत सदिश हैं, मतलब ए और बी लंबवत है, बी और सी लंबवत है, सी और ए लंबवत है, मतलब परस्पर आपस में लंबवत हैं। आगे कहता है तो दर्शाइए कि सदिश A plus B plus C सदिशों ए बी सी के साथ बराबर झुका हुआ है, मतलब इस तीनों सदिशों का योगफल का एक सदिश है और उस सदिश के साथ ए का जो झुकाव है वही इस सदिश का बी से झुकाव है, वही इस सदिश का सी से झुकाव है। ये सिद्ध करके दिखाना है। देखो कैसे करना है, ये हमारा कुछ बातें हमें दी गई हैं, पहले उनको लिख लेते हैं। हमें ऐसा कुछ दिया गया है कि एक सदिश जो ए है इसका परिमाण बराबर है सदिश बी के परिमाण के, बराबर है सदिश सी के परिमाण के, ये सब के परिमाण समान है। मान लिया कि ये सबके परिमाण आर हैं, मान लिया सबके परिमाण कितने हैं, आर हैं, ठीक है। या फिर आर ना लिख के लैम्डा लिखो तो ज्यादा अच्छी बात है, ठीक है, भ्रमित हो सकते हो। लैम्डा लिख दें, सबके परिमाणों को हमने बर, बराबर क्या लिख लिया, लैम्डा, सबके परिमाण समान है, ठीक है। तथा यह भी हमें दिया गया है कि ए कोमा बी और सी परस्पर लंबवत सदिश हैं, परस्पर लंबवत सदिश हैं, लंबवत सदिश हैं। अगर ये परस्पर लंबवत सदिश हैं, इसका मतलब, इसका मतलब हमें ये दिया गया है कि ए डॉट बी जो है वो जीरो है। लंबवत सदिश तभी तो होते हैं जब उनका डॉट गुणा जीरो होता है। तो ए और बी दोनों लंबवत हो गए, इसी प्रकार बी और सी दोनों लंबवत हो गए, इसका मतलब बी और सी का डॉट गुणा बराबर लिख दें जीरो। और इसी प्रकार से ए और सी अगर लंबवत हैं तो ए और सी का डॉट गुणा बराबर क्या लिख दें, जीरो। ये भी हमें बातें दी गई हैं, ठीक है। अच्छा भाई, अब सिद्ध क्या करना है, यहां पर हमें सिद्ध ये करना है कि a plus B plus C और ए के साथ जो कोण है वो ज्ञात करना है, वही कोण a plus B plus C और बी के साथ आएगा और वही कोण a plus B plus C और सी के साथ में है, मतलब बराबर झुके हुए हैं। तो यहां पर हमें क्या करना है, माना a plus B plus C व सदिश ए के बीच का कोण हम मान लेते हैं अल्फा है, के बीच का कोण हम मान लेते हैं कितना है, थीटा मान लें, कोई बात नहीं, अल्फा लिख दें, थीटा लिख दें। अगर सदिश a plus B plus C एक ये सदिश है और एक ये सदिश, इन दोनों सदिशों के बीच का कोण बराबर थीटा है, तो बड़े आराम से हम ऐसा कह सकते हैं कि a plus B plus C डॉट ए और बराबर कह सकते हैं दो सदिशों का डॉट गुणा बराबर होता है पहले सदिश का परिमाण इनटू में दूसरे सदिश का परिमाण इनटू में इन दोनों के बीच की कोण की कोज्या का गुणनफल होता है, है ना। ए डॉट बी बराबर mod A into mod B into cos theta होता है कि नहीं। तो ए के जगह पर यह हो गया A plus B plus C और बी के जगह हमारा ए हो गया सदिश। तो दोनों सदिशों का गुणनफल बराबर पहले सदिश का परिमाण इंटू दूसरे सदिश का परिमाण इंटू कॉस थीटा होता है, ठीक है। तो बच्चों यहां पर देखो ध्यान से, ये सदिश हमारा A plus B plus C और जब भी हम डॉट गुणा करते हैं तो डॉट गुणा का मतलब क्या है, इसका यहां गुणा पहले गुणा कर लेते हैं। देखो हमें क्या करना है, इनका आपस में गुणा करके दिखाना है। तो भैया ये हो गया A dot A, A dot A plus यहां लिखेंगे ए डॉट बी, फिर यहां लिखेंगे या ए डॉट बी लिख ले या बी डॉट ए लिख दें बच्चों, एक ही बात है ना। यहां पर पहले बी दिया गया है तो बी डॉट ए लिख लो, बी डॉट ए और ए डॉट बी दोनों एक बात है क्योंकि क्रम विनिमय होता है, है ना। और प्लस में यहां पर सी डॉट ए लिखेंगे बराबर, यहां पर हमें लिखना है A plus B plus C, A plus B plus C का परिमाण ज्यों का त्यों रहेगा और यहां पर सदिश ए का परिमाण इंटू में कॉस थीटा लिखना है। आप ध्यान से देखो, ए डॉट ए का मतलब है सदिश ए का परिमाण लिख दें और ए डॉट बी लिखा है, बी डॉट ए दोनों एक बात है, इसको जीरो लिख लें क्योंकि ए डॉट बी बराबर जीरो है। इसी प्रकार सी डॉट ए या ए डॉट सी कहें एक ही बात है, ये भी हमारा जीरो दिया गया है तो इसको भी जीरो लिखेंगे, बराबर में लिखेंगे A plus B plus C. और यहां पर ध्यान से देखो तो ये हमारा जो ए सदिश है इसका परिमाण और इनटू में कॉस थीटा, तो इनका अब मान यहां से देखो लिखेंगे, ए सदिश है इसका परिमाण बराबर लैम्डा हमने माना है तो इसको लिखेंगे लैम्डा बराबर, तो वो ए और ए का जब गुणा करेंगे तो ए स्क्वायर मतलब लैम्डा स्क्वायर हो जाएगा, है ना। यहां पर हमें क्या लिखना है, लैम्डा स्क्वायर और बराबर में यहां से A plus B plus C लिखना है और इसके बाद में इसका भी देखो मान हमें लैम्डा लिखना है और इनटू में लिखना है कॉस थीटा, ठीक है। सदिश ए का परिमाण बराबर लैम्डा है तो यहां भी हमने लैम्डा लिख दिया, यहां भी हमने लैम्डा लिख दिया। अब देखो इस लैम्डा से इसको एक बार आप कैंसिल आउट कर सकते हो, तो कॉस थीटा बराबर क्या मिलेगा, यहां से हमें कॉस थीटा बराबर मिलेगा lambda upon A plus B plus C का परिमाण, ठीक है, ये हमारा मिलेगा, है ना। इसको इस तरीके से रखना है, ठीक है।
अब बच्चों यहां पर देखो थीटा का मान निकालो तो क्या मिलेगा, थीटा बराबर cos inverse lambda upon A plus B plus C का परिमाण मिल जाएगा। देखो ध्यान से, यहां पर हमने क्या सिद्ध किया है, हमने सिद्ध किया है कि सदिश ए और A plus B plus C के बीच का कोण ये है। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार अगर आप सिद्ध करना चाहो तो बी सदिश और A plus B plus C के बीच का कोण भी इतना ही निकलेगा। अब आपको करना नहीं है, इसी प्रकार करके लिख दो। इसी प्रकार सदिश A plus B plus C व बी तथा सी के बीच का कोण, बीच का कोण भी यही प्राप्त होगा, यही प्राप्त होगा। और यही हमें प्रूव भी करना था कि भैया ये सदिश A plus B plus C जो है वो A के साथ जो कोण बनाता है वही B के साथ कोण बनाएगा, वही C के साथ कोण बनाएगा, मतलब समान रूप से झुके हुए हैं, यही हमें सिद्ध करना है। ठीक है बच्चों, बात क्लियर हो गई कि नहीं? तो ये हमारा बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखो चौदहवां प्रश्न, चलिए जल्दी से नोट करें और फिर इसके बाद अब पंद्रहवें प्रश्न पर आते हैं। देखो और ये हमारा पंद्रहवां प्रश्न है, कह सकते हैं कि आखिरी समझ लो, है ना। तीन, हालांकि विकल्प में कुछ प्रश्न दिए गए हैं लेकिन पहले इसको समझो। लिखता है सिद्ध करिए कि a plus B dot A plus B बराबर में ए सदिश का परिमाण प्लस बी सदिश का परिमाण का वर्ग, दोनों के वर्गों का योग है, है ना। ए सदिश के परिमाण का वर्ग प्लस बी सदिश के परिमाण का वर्ग, यदि और केवल यदि ए और बी परस्पर लंबवत हो। मतलब यहां पर ऐसा दिया गया है कि इन दोनों का गुणनफल बराबर सदिश ए का स्क्वायर प्लस सदिश बी के स्क्वायर के मापांक का स्क्वायर है ना। तो ये तभी हो सकता है जब केवल और केवल ए और बी परस्पर लंबवत हों। यहां पर ए और बी ये कतई जीरो नहीं दिए गए हैं। ध्यान से देखो तो इसको ऐसे कह सकते हैं कि सदिश ए प्लस बी डॉट सदिश ए प्लस बी दोनों का यहां डॉट गुणा करके देखो तो डॉट जब गुणा करेंगे तो ए डॉट ए पहले आपको यहां लिखना है ए डॉट ए प्लस आगे लिखना है ए डॉट बी, फिर आगे लिखना है प्लस बी डॉट ए, फिर आगे आपको लिखना है प्लस बी डॉट बी लिखना है। बात ठीक है कि नहीं? अच्छा भाई, ये इसको हम सदिश ए के मॉड का स्क्वायर ऐसा लिख सकते हैं। ए डॉट बी लिखा है, ये तो ठीक लिखा है, B dot A, A dot B और बी डॉट ए क्रम विनिमय होता है तो इसको भी हम ए डॉट बी लिख सकते हैं, प्लस यहां पर बी सदिश के मापांक का वर्ग लिख सकते हैं। ठीक है, अब थोड़ा और आगे ध्यान से देखो तो सदिश ए के परिमाण का स्क्वायर प्लस यहां पर टू ए डॉट बी लिख लिया जाए, ठीक है कि नहीं, दोनों को जोड़ के लिख लें, प्लस में यहां पर सदिश बी के परिमाण का स्क्वायर। अब बच्चों यहां पर ध्यान से देखो तो ये कभी भी ऐसा कहा गया है कि ये ये इनका दोनों का गुणनफल ए का परिमाण का स्क्वायर प्लस बी के परिमाण का स्क्वायर तभी हो सकता है जब ए और बी कैसे हो, लंबवत हो। लंबवत सदिश कब होते हैं? जब उनका डॉट गुणा जीरो होता है। यहां पर लिखें, यदि ए और बी परस्पर लंबवत हैं तो हम यहां पर कह सकते हैं ए डॉट बी बराबर क्या लिख देते हैं, जीरो। तो ध्यान से देखो तो सदिश ए प्लस बी डॉट सदिश ए प्लस बी और ये बराबर में ए सदिश का परिमाण का वर्ग और ए डॉट बी को जीरो लिखेंगे तो जैसे ही हम यहां पर इसको जीरो लिखेंगे तो ये हो जाएगा पूरा जीरो। अब यहां पर सदिश बी के परिमाण का वर्ग ये हमें मिल जाएगा। देखो ये कब मिला है, ये केवल और केवल तब मिला है जब ए बी आपस में लंबवत हो, अर्थात ए डॉट बी बराबर जीरो हो। इसको जीरो लिखोगे तो ये और ये देखो यही दोनों तो बचा है, है ना। ये कब बचा है? तब जब ए और बी परस्पर लंबवत हो। यदि ऐसा हो कि ये परस्पर लंबवत ना हो, यदि ए व बी लंबवत ना हो, लंबवत ना हो, अर्थात लंबवत ना हो, इसका मतलब यह है कि ए और बी का डॉट गुणा बराबर जीरो ना हो, तो आप कतई ऐसा नहीं ले सकते हैं कि ए प्लस बी सदिश ए प्लस बी डॉट सदिश ए प्लस बी बराबर नहीं हो सकता है सदिश ए का परिमाण का वर्ग प्लस सदिश बी के परिमाण का वर्ग। ऐसा हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि प्लस में टू ए डॉट बी भी तो है साथ में, ये जीरो तो है नहीं। अगर ये जीरो हो जाए तो जीरो हो तभी हो सकता है जब ए और बी आपस में कैसे हो, लंबवत हो। तो सीधा सीधा मतलब ये हुआ कि ये तभी ऐसा संभव है कि A dot B, A plus B dot A plus B बराबर में ए के परिमाण का वर्ग प्लस बी के परिमाण का वर्ग तभी संभव है जब ए डॉट बी बराबर जीरो, अर्थात ए और बी परस्पर लंबवत हो, अदरवाइज ऐसा नहीं हो सकता है। ठीक है बच्चों, तो यही हमें प्रूव करना था। चलिए भाई, ये अब प्रश्न आपके पंद्रह कंप्लीट हो गए, छोटे छोटे प्रश्न हैं उनको भी देख लेते हैं। देखो यहां पर प्रश्न संख्या सोलह से लेकर के और बाईस तक के सभी प्रश्नों में आपसे कहा गया है कि अपने उत्तरों को सही करके करेक्ट करके बताओ। लिखता है दो सदिश ए और बी के बीच का कोण अगर थीटा है तो A dot B greater than equal to zero कब होगा। इन चार विकल्प विकल्प में से आपको छांटना है। ध्यान से देखो, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सोलहवां। बच्चों अगर हम आपसे कहें कि ए डॉट बी बताओ तो आपको कहना पड़ेगा ए डॉट बी बराबर होता है सदिश ए का परिमाण इंटू में सदिश बी का परिमाण इंटू में कॉस थीटा, ए और बी के बीच का कोण थीटा है। तो ठीक है। अच्छा, अब आप ये बताओ कि सदिश जो ए है वो तो सदैव शून्य से बड़ा है, बिल्कुल सही बात है, तथा सदिश बी जो है उसका परिमाण भी अगर हम कहें तो ये भी आप कहोगे शून्य से बड़ा है। अच्छा, अब ये बताओ कि ये शून्य से बड़ा है, ये शून्य से बड़ा है और ये भी शून्य से बड़ा अगर हो जाए तो ये टोटल वैल्यू जो है ना शून्य से बड़ी हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। अच्छा, इसकी वैल्यू कॉस थीटा की वैल्यू अगर प्रथम चतुर्थांश में करें, थीटा का मान जीरो से थीटा का मान जीरो से नब्बे के बीच में अगर रखा जाए तो निश्चित रूप से कॉस थीटा का भी मान हमारा प्लस में ही आता है। देखो ध्यान से, यदि ऐसा लिख दें कि थीटा बराबर, थीटा बराबर कहां से कहां तक, जीरो से पाई बटे दो के बीच में हो जाए, थीटा बराबर कितना हो जाए, जीरो से पाई बटे दो तक हो जाए, तब हम कह सकते हैं कि कॉस थीटा का मान जो होगा वो भी हमारा शून्य या शून्य से बड़ा ही आएगा। अब ये बात कंफर्म हो गई कि ए डॉट बी का मान शून्य या शून्य से बड़ा आ सकता है, जबकि जबकि थीटा का मान कितना होना चाहिए, जबकि थीटा का मान होना चाहिए शून्य से लेकर के पाई बाई टू तक, नब्बे तक। ये हमारा देखो ऑप्शन सही होना चाहिए। ए डॉट बी का मान शून्य से बड़ा तभी होगा जब थीटा का मान जीरो से लेकर पाई बाई टू के अंतर्गत आता हो, है ना। फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस थीटा का मान प्लस वैल्यू देता है, तो भैया ये प्लस में है, ये प्लस में है, ये भी प्लस में है, इसका मतलब सब का सब मान पूरा शून्य से बड़ा ही आएगा प्रथम चतुर्थांश में अगर थीटा का मान है तो। ठीक है, यही हमसे पूछा गया था, तो आप अपना ऑप्शन बी सही लिखना है आपको। क्या लिखना है, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद वो सत्रहवें प्रश्न में बच्चों कहता है कि ए और बी दो मात्रक सदिश हैं, ए का परिमाण एक है, बी का परिमाण एक है और उनके बीच का कोण थीटा है, तो ए प्लस बी एक मात्रक सदिश है, ये हमें बताना है। तो थीटा का मान कितना है, पाई बटे चार, पाई बटे तीन, पाई बटे दो और दो पाई बटे तीन, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो ध्यान से इस पूरे प्रश्न को ध्यान से समझना है। चलो इसको हम रब कर लेते हैं, इस पूरे को रब कर लेते हैं, फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रहवां। चलो देखो क्वेश्चन नंबर सत्रहवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रहवां हमारा इस तरीके से लिखा हुआ है कि ए सदिश जो है, देखो ये सत्रहवां प्रश्न है, ध्यान से देखो, ए सदिश है वो क्या है, मात्रक सदिश है, मतलब इसका परिमाण एक है। बी सदिश है, ये भी हमारा मात्रक सदिश है, इसका भी परिमाण एक है, ऐसा हमें प्रश्न में दिया गया है। और आगे कहता है, आगे कहता है इनके बीच का कोण थीटा है, मतलब बीच का कोण कितना है, थीटा है, ये भी हमें दिया गया है। तो ए प्लस बी एक मात्रक सदिश है, तो थीटा का मान आपको बताना है। ठीक है, A plus B, A plus B का अगर हम यहां पर परिमाण का स्क्वायर ऐसे कर दें, ए प्लस बी का स्क्वायर होल स्क्वायर लिख दें इसको, और ये इसको लिख सकते हैं ए प्लस बी और डॉट ए प्लस बी लिख सकते हैं, ठीक है। गुणा करके देखो तो ये हो जाएगा सदिश A dot A plus A dot B plus B dot A plus B dot B, और इसको लिख सकते हैं यहां पर देखो ए सदिश का परिमाण का square, A dot B B dot A दोनों ही एक बात है, तो दो ए डॉट बी इसको ऐसे लिख दें और यहां पर बी सदिश के परिमाण का स्क्वायर लिख दें। तो बच्चों ये हमें देखो दिया गया है ए का परिमाण एक है, बी का परिमाण एक है, तो यहां पर इसको एक लिख लें, प्लस में दो इंटू में यहां पर ए डॉट बी को भी हम ए मॉड ए इंटू में मॉड बी इंटू में कॉस थीटा और ए और बी के बीच का कोण कितना है, थीटा है, और प्लस यहां पर भी हमें क्या लिखना है, एक एक का स्क्वायर लिखना है। बच्चों यहां से देखो एक प्लस दो इंटू इसका भी मान एक है, इसका भी मान एक लिखना है, कॉस थीटा लिखना है, प्लस एक का स्क्वायर एक, तो कुल मिला के कह सकते हैं कि एक और एक दो प्लस में दो इंटू में कॉस थीटा। अब देखो ध्यान से, ऐसा कहा गया है कि a plus B जो है वो भी हमारा मात्रक सदिश है। A plus B का होल स्क्वायर बराबर हम लिख सकते हैं a plus B के मॉड का होल स्क्वायर, ऐसा भी लिख सकते हैं। और इसका मान प्रश्न में एक दिया गया है, एक का स्क्वायर करके यहां पर भी हमें एक ही मिलेगा, ठीक है। तो अब यहां पर आ जाओ कि भैया कॉस थीटा का मान क्या होगा, देखो इधर ले आओ तो एक माइनस में दो बराबर में दो कॉस थीटा लिखना है, और इसके बाद यहां पर माइनस एक बचेगा तो कह सकते हैं दो कॉस थीटा बराबर माइनस एक कहेंगे और कॉस थीटा का मान कहेंगे माइनस में एक बटे दो। अब बच्चों बता दो भैया कॉस थीटा का मान माइनस एक बटे दो कहां पर होता है, कॉस 120 पर होता है, दो पाई बटे तीन लिखना है, ये लिखना है कॉस दो पाई बटे तीन, दोनों तरफ से कॉस कैंसिल करोगे थीटा का मान दो पाई बटे तीन। ये देखो हमारा ऑप्शन सही होना चाहिए। देखो इसमें कौन सा सही है, ये आपका डी ऑप्शन सही है जो बिल्कुल अंतिम ऑप्शन है, ठीक है। चलिए भाई इसको भी नोट करो। और इसके बाद में अठारहवां प्रश्न में लिखता है कि देखो अठारहवां प्रश्न बच्चों बहुत बार ये आपका ऑप्शन में पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है। इस तरीके से लिखा है I dot I dot J cross K, J dot J cross K plus J dot और फिर आगे लिखा है आई क्रॉस के, फिर मैं फिर लिखा है प्लस के डॉट और आई क्रॉस जे लिखा है, इसका मान क्या होगा ये आपसे पूछा गया है। बच्चों आपको पता है ना, ये आपको पता है कि आई तो ठीक लिखा है, dot I J dot K बराबर भी तो आई होता है, ठीक है, प्लस जे अपना ज्यों का त्यों है। अच्छा यहां पर देखो I dot के और ये बराबर माइनस जे होता है, ध्यान से देखो उल्टा है ना, उल्टा है, आई आई के पीछे गए हैं तब के मिला है, इसका मतलब माइनस जे लिखना है। और प्लस यहां पर देखो के, और यहां भी ध्यान से देखो तो I dot J बराबर तो के सीधा मिलेगा। ये देखिए I dot I एक होता है, प्लस माइनस ये माइनस हो जाएगा, जे डॉट जे यहां भी आपको एक लिखना है, के डॉट के इसको भी एक लिखना है, एक एक दो में से एक घटाओगे एक, तो ये हमारा ऑप्शन होगा एक वाला ऑप्शन सही है। ठीक है बच्चों, एक वाला ऑप्शन हमारा सही है, इसमें हमारा सी ऑप्शन सही है। ठीक है, और इसके बाद दो सदस्यों ए और बी के बीच का कोण थीटा है, तो कहता है ए डॉट बी बराबर ए क्रॉस बी कब होगा, बता सकते हो? बिल्कुल सिंपल सी बात है भैया, ये लिखा है ए डॉट बी और बराबर में ए डॉट बी का परिमाण बराबर में ए क्रॉस बी का परिमाण, ऐसा हमें यहां पर दिया गया है। तो ए और बी के बीच का कोण आपसे पूछा गया है। अच्छा ए डॉट बी बराबर हमें पता है mod A into mod B into cos theta होता है। ए क्रॉस बी बराबर क्या होता है, ए का परिमाण इंटू बी का परिमाण into sine theta into N cap होता है। देखो दोनों तरफ यहां पर इस तरीके से ये परिमाण है ना दोनों की, तो यहां पर आपको पता है इसका मापांक क्या होगा, इसको तो आप लिख सकते हो बिल्कुल सदिश ए का परिमाण सदिश बी का परिमाण इंटू में कॉस थीटा बराबर, यहां पर भी इसी प्रकार लिख सकते हो सदिश ए का परिमाण इंटू सदिश बी का परिमाण इंटू में साइन थीटा। ध्यान रहे एन कैप का परिमाण भी आपको एक लिखना है, है ना, इकाई सदिश, लंबवत इकाई सदिश है, इसका परिमाण क्या होगा एक। तो बच्चों यहां से देखो ये हमारे कैंसिल हो रहे हैं, साइन थीटा बराबर कॉस थीटा है ना, क्या लिखना है आपको, साइन थीटा बराबर कॉस थीटा लिखना है। इस तरीके से यहाँ कॉस से डिवाइड करेंगे साइन को तो साइन बटे कॉस टेन थीटा बराबर एक मिलेगा, कह सकते हैं थीटा बराबर पाई बाई फोर। ये हमारा ऑप्शन सही है, थीटा बराबर पाई बाई फोर वाला ऑप्शन नंबर है हमारा बी सही। ठीक है, तो बच्चों इस तरीके से ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट होती है। ठीक है, अब इसके आगे आपका बहुत ही खास चैप्टर है त्रिविमी ज्यामिति, इसी से रिलेटेड है, बिल्कुल एकदम आसान तरीके से अगले वाले लेक्चर में हम कंप्लीट करवाएंगे। ठीक है, आज के लिए फिलहाल इतना ही बच्चों। किसी प्रकार की अगर कोई समस्या है तो कमेंट करके जरूर पूछोगे। ठीक है, कल के वीडियो में आपको बिल्कुल एकदम नया नवेला चैप्टर का नाम है, लेकिन सब कुछ लिंक इसी से है, है ना, तो बहुत अच्छे तरीके से उसको जरूर आपको कंप्लीट करना है। ठीक है, आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक खुश रहें, मस्त रहें, साथ साथ में पढ़ते जरूर रहें। ठीक है, all the best, bye bye.